Hello students, welcome to PVR study. तो बच्चों आज की इस क्लास में हम लोग बात करेंगे कक्षा नौ की NCERT mathematics exercise 9.3 question number first. Screen पर आपको क्वेश्चन हिंदी मीडियम में दिख रहा है, इसे मैं इंग्लिश में भी पढ़ूंगा और उसके बाद मैं आगे इसको सॉल्व करके दिखाऊंगा। बस हमारे साथ बने रहिएगा। एक्सरसाइज 9.3 के सारे प्रश्न इस क्वेश्चन में, मतलब इस वीडियो में हो जाएंगे, जिसमें कुल मिलाकर के 16 क्वेश्चन हैं। कितने हैं? 16 हैं। तो आप पूरा एंड तक देखना, देखिए इसमें सब कुछ अभी आपको मिल जाएगा। क्वेश्चन कहता है बेटा, इंग्लिश में पढ़ रहा हूँ, हिंदी में स्क्रीन पे आप लोग देख लो, किताब है आपके पास एनसीईआरटी, उसमें देखो लिखा है in figure E is only point on median AD of, sorry any point of on median AD, ठीक है, of triangle ABC, so that area of ABE equal area of ECE। देखो इसका मतलब समझो, जो ये फिगर दिया गया है इसे मैं पहले आपको बना के यहाँ पे दिखाऊं तब आपको ज्यादा अच्छे समझ में आएगा, है ना। तो चलिए मैं फिगर बना लेता हूं। देखिए पीछे साइड में हम चित्र बनाना शुरू कर चुके हैं, आइए आपके साथ दिखाते हैं। ये एक ट्रायंगल है ABC। देखो बेटा क्वेश्चन स्क्रीन पे हिंदी में लिखा है कि त्रिभुज ABC की एक माध्यिका AD पर स्थित ई कोई बिंदु है। तो त्रिभुज ABC बन गया, इसकी माध्यिका ये मैंने खींच दिया जिसे मीडियन बोलते हैं, ठीक है। माध्यिका का नाम हो गया AD। कह रहा है कि बेटा इसी AD पर स्थित ई कोई बिंदु है, तो इसी पर क्या है, ई एक बिंदु स्थित है। क्या नाम है इसका? ई, ई फॉर एलिफेंट। आगे कह रहा है कि दर्शाइए, मतलब प्रूव कीजिए, सिद्ध कीजिए कि area of A B E, A B E, ध्यान देना ए बी ई, यानी इसका जो एरिया है अभी मिला तो है नहीं, तो इसको हम पहले मिला लेते हैं जितना कह रहा है। देखो आप समझो, मिल गया area of A B E, यानी इसका जो क्षेत्रफल है जहां मैं हाथ रख रहा हूं, ध्यान देना इसका जो एरिया है वो किसके बराबर है बेटा, वो बराबर है एरिया ऑफ ए सी ई, यानी ए सी ई मतलब आ, ये जो है एरिया, यानी ये अगर मैं बोलूं इसमें मैंने P लिख दिया, इसमें मैंने Q लिख दिया, या फिर E वाला मान लो जिसमें E लिखा है या Q लिखा है, तो ये इतने का पूरा एरिया और इतने का पूरा एरिया आपस में बराबर है, ये हमें प्रूव करके दिखाना है, ठीक है। आइए चलिए फिर शुरू करते हैं। इसको मैं मिटा देता हूं, केवल समझने के लिए लिखा था इसमें ए बी ई हो गया। कैसे हल करेंगे ध्यान दीजिए, हम क्वेश्चन को स्क्रीन से हटा देंगे। देखो बेटा यहाँ से इसका सोल्यूशन स्टार्ट होता है क्वेश्चन वहां से, और ये यहाँ पे फिगर बना है। त्रिभुज ए बी सी में ए डी क्या है, माध्यिका है। लिखिए पहले दिया है, क्या है दिया है, और लिखेंगे गिवन। क्या लिखेंगे, इंग्लिश वाले लिखेंगे गिवन। क्या दिया बेटा, लिखो एक त्रिभुज ए बी सी जिसकी माध्यिका एडी है, ये दिया है, ठीक है, ये दिया है कि एक त्रिभुज एबीसी है जिसकी माध्यिका एडी है। तो भैया अगर ये दिया है तो जो एडी है, ध्यान देना, ये एडी वो इस त्रिभुज को दो बराबर पार्ट में बांटेगी। इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं है ना? नहीं है ना? नीचे लिखो, ये हो गया, दिया है, ओके। अब नीचे लिखिए यदि एडी कामा लगा के त्रिभुज एबीसी की माध्यिका है, मतलब मीडियन है, ये माध्यिका है, ठीक है, शॉर्टकट में है, तो तो क्या होगा, ये दोनों ट्रायंगल आपस में बराबर होंगे, ए बी डी और ए सी डी या फिर ए डी सी, ठीक है। तो लिखो ट्रायंगल ए बी डी और ए सी डी आपस में बराबर हैं, तो triangle A B D A B D equal triangle A C D, ठीक है। ये क्या होंगे बबुआ, ये आपस में बराबर होंगे, इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि अगर ये माध्यिका है तो त्रिभुज को दो बराबर भागों में ये बांटेगी। ये इक्वेशन नंबर आपका हो गया पहला, यहाँ पे लिख लीजिए इसलिए, ठीक है। हमें क्या करना है, हमें ये दिखाना है कि जो दोनों माध्यिका खींचने के बाद में जो ये क्षेत्र बन रहा है और ये क्षेत्र बन रहा है, ये आपस में इनकी एरिया बराबर है, क्षेत्रफल बराबर है। बहुत आसान है, समझते चलना है। जो बच्चे कमेंट के पीछे पड़े हैं बेटा पढ़ाई पे ध्यान दो, नहीं समझ में नहीं आएगा, ठीक है। ये नई क्लास है, लाइव हो रही, मैं सबका कमेंट देख रहा हूँ, don't worry. Rohit Kumar comment आ रहा, तुम बहुत परेशान हो बेटा, ध्यान दो। चलो अब इसी तरह नीचे लिखो, इसी तरह जैसे ए बी डी यानी ए बी डी ये ट्राइंगल इस ट्राइंगल के बराबर है। देखो बच्चा उसी तरह ये छोटका ट्राइंगल भी आपस में बराबर होगा ई बी सी में, है ना। लिखो इसी तरह त्रिभुज ई बी सी में, भैया ई बी सी कहाँ है, देखो ए ई बी सी यानी ये छोटका वाला नीचे वाला जो ट्राइंगल है, इसमें देखो area of E B D, लिखो area of E B D equal area of E C D, E C D ये आपस में बराबर होगी। इक्वेशन नंबर हो गया सेकंड। इसमें कोई दिक्कत नहीं, नहीं ना। अगर बड़े वाले त्रिभुज में लेंगे बेटा तो ये पूरा का पूरा बराबर होगा इसके, और अगर छोटके वाले त्रिभुज में लेंगे जहां पर ई लिखा है तो हमें ये दोनों क्या है बराबर दिए हैं। अब लिखिए सब्ट्रैक्ट समीकरण दो माइनस समीकरण एक, हिंदी में लिख लीजिए।
समीकरण सेकंड माइनस समीकरण फर्स्ट, दोनों समीकरण को आपस में सबट्रैक्ट कर देंगे। तो देखो बेटा ये ए बी डी है बराबर ए सी डी के बराबर है, हम्म समझते चलना। और ये क्या है, ई बी डी है। तो जब इसमें से यानी पूरे बड़के वाले से इसको घटाएंगे तो बबुआ ए बी ई बचेगा ना, क्या बचेगा, ए बी ई बचेगा ना। लिख लो पहले तुम, लिख ही लो, लिखो triangle A B D minus triangle E B D, E B D equal, इधर वाला लिख लो ट्रायंगल ए सी डी, ये लिखा मैंने, माइनस ये ट्रायंगल ई सी डी, ठीक है, ये हो गया डन। इसमें किसी को कोई डाउट नहीं ना? चलो अब समझो भाई, सीधी सी बात है, मोटा मोटा समझ लो आप, थोड़ा सा दिमाग लगा लो, एकदम रिंची भर दिमाग लगा लो बच्चा, लगा लो ना। देखो क्या करना है, A B D, A B D अगर मैं इधर बना दूं तुम्हें समझाने के लिए तो थोड़ा गुरेज नहीं करना, आ, इसे थोड़ा सा समझना। ये क्या है बेटा, आ, समझना बस थोड़ा सा। ए बी डी बोलो बनाना, मैंने सिर्फ ए बी डी उधर बनाया इतना, इसमें से निकाल के, और इसमें एक थी और है, ये बीच वाली लाइन जो थी यहां पर ई था ना, समझना बहुत प्यार से समझना, बिल्कुल दिल लगा के। देखो समझो मैं क्या बोल रहा हूं, ए बी डी मतलब वो पूरे वाले ट्राइंगल से जो मैं पहले बनाया था, ई बी डी घटा देना है, ई बी डी घटा देना है, मतलब मतलब ई बी डी घटा देना मतलब ये ट्राइंगल इसमें से हटा देना है। तो देखो बेटा ये मैंने हटा दिया, हटा दिया, क्या बचा, ए बी ई बचा ना, यही तो हमें लाना था, यही तो हमें लाना था ना। नीचे लिखो area of triangle A B E, ठीक है, इक्वल, यही कंडीशन इधर भी करोगे बेटा, ए सी डी से जब तुम छोटका वाला ट्रायंगल घटा दोगे जिसका नाम है ई सी डी, तो ये बच जाएगा ए सी ई, क्या बचेगा, A C E, triangle A C E, यही तो हमें लाना था। लिख दीजिए हेंस प्रूव्ड, हिंदी वाले लिख देंगे अतः सिद्ध हुआ, हिंदी वाले लिखेंगे अतः सिद्ध हुआ, इंग्लिश वाला लिखेगा बच्चा हेंस प्रूव्ड। पहला क्वेश्चन डन हो गया, कोई डाउट है तो बता दो, जल्दी करिए, स्क्रीनशॉट लीजिए, आगे बढ़िए। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत जल्दी ही आपके सामने आ रहा है, बहुत जल्दी करिए। प्रश्नावली 9.3 क्वेश्चन नंबर सेकंड, आइए देखते हैं। स्क्रीन पर आपके प्रश्न दिख रहा है, बड़ा ही प्यार से देखना और पूरा एंड तक देखना जिससे कि समझ में आए, ठीक है बेटा। हिंदी में लिखा है, मैं इसे इंग्लिश में पढ़ के सुना देता हूं, आप सुन लीजिए। क्वेश्चन कह रहा है in a triangle ABC, in a triangle ABC E is mid point of median AD, In the triangle ABC E is the mid point of median AD, so that area of BED equal one upon two area of ABC. ये हमें प्रूव करके दिखाना है, आ, लेकिन इसमें तो वन अपान फोर दिया है, तो भाई वन अपान टू है ना एक्चुअल में। देखो क्या है, वन अपान फोर ही लाना है। इन्होंने जो हमें डॉक्यूमेंट टाइप किया वो गलत है उसमें, ठीक है। तो क्वेश्चन जो स्क्रीन पे है वो सही है, वन अपान फोर ही लाना है, ठीक है। चलो तो हमें ये करना है, कह रहा है हिंदी में देख लीजिए, एबीसी में ई माध्यिका एडी का मध्य बिंदु है। इस फिगर को मैं एक बार फिर से समझा दूं अगर आपको, तो आप यहां से समझ लो भाई, समझाने के लिए मिटा दे रहा हूं, समझ लीजिए। कह रहा है कि इस त्रिभुज जो एबीसी है ना बाबू, इसकी एक माध्यिका एडी है। आप सभी माध्यिका खींचना जानते हो, इसमें किसी को कोई दिक्कत तो है नहीं माध्यिका खींचने में। तो ये क्या है, एक त्रिभुज है ए बी सी, ठीक है। इसकी एक माध्यिका खींचा जिसका नाम है एडी। क्या नाम है बेटा, एडी। तो अब इस माध्यिका में क्या कह रहा वो, कह रहा कि इस माध्यिका का मिड पॉइंट ई है, मतलब इस माध्यिका में भी एक मिड पॉइंट है जिसका नाम ई है। तो ऐसी स्थिति में दिखाना है कि बीईडी का जो क्षेत्रफल है बेटा, कौन सा, बीईडी, यानी ये जो एरिया है ये ये त्रिभुज का, वो इस पूरे ट्रायंगल के, यानी एबीसी जो बड़का वाला ट्रायंगल बना है उसकी पूरी एरिया के एक बटा चार के बराबर है। कहने का यह मतलब हुआ कि अगर इस पूरे एबीसी त्रिभुज की जो एरिया है यानी क्षेत्रफल है, अगर वो चार यूनिट है, चार इकाई है, तो इसका अकेले का वन यूनिट है या वन इकाई है, ऐसा सिद्ध करना है, ठीक है। आ जाओ चलो फटाफट कर लेते हैं। देखो इसमें दिया है, लिखो गिवन या हिंदी में लिखें दिया है, ट्रायंगल एबीसी जिसकी माध्यिका एडी है, इतना दिया है, इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं है। तो बेटा अगर ये दिया है तो यहां पर होगा इसलिए त्रिभुज ए बी डी इक्वल त्रिभुज ए सी डी, ये भी ऐसा होगा। क्यों होगा, आप कहोगे भैया ऐसा कैसे होगा। देखो बेटा अगर ए बी सी की माध्यिका ए डी है तो ये माध्यिका त्रिभुज को दो बराबर भागों में बांट रही है, यानी एक त्रिभुज ए बी डी एक त्रिभुज ए सी डी दोनों आपस में बराबर होंगे। अगर माध्यिका खींची जाती है तो त्रिभुज दो भाग में बट जाता बराबर बराबर, ठीक है, इतने में कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो बेटा हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कि triangle A B C equal triangle A B D, हाँ, plus triangle A C D, A C D. हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कि जो त्रिभुज बड़का वाला ए बी सी है उसको लाने के लिए इन दोनों छोटे त्रिभुजों को जोड़ा भी जा सकता है।
ठीक है, चलो तो अब इसमें हम एक काम और कर सकते हैं, ध्यान देना। Triangle A B C equal triangle A B D धन ट्रायंगल ए बी डी। आप कहोगे ये कौन नया लफड़ा कर दिए, आप तो ए सी डी की जगह पर ए बी डी लिख दिए। हाँ लिख सकते हैं, क्योंकि ऊपर हमने देखा कि जो ए बी डी है वो ए सी डी के बराबर है, तो चाहे हम ए बी डी की जगह ए सी डी लिख दें या फिर ए सी डी की जगह पर हम ए बी डी लिख दें, दोनों की बात एक ही होती है। तो हमने वही तो किया, इसमें कौन गुनाह किया? हाँ चलो, तो अब इसे हम लिख सकते हैं triangle A B C equal, ये दोनों जुड़ जाएगा बेटा, ठीक है। क्या होगा, ये दोनों, ये दोनों जुड़ जाएगा। अब इन दोनों को समझना, जुड़ेगा तो क्या होगा, देखो ये ए बी डी है, ये भी ए बी डी है, तो दोनों जब जुड़ेगा तो हाफ ए बी डी हो जाएगा। क्या हो जाएगा, हाफ ए बी डी, यानी एक बटा दो ए बी डी। मतलब समझ में आया, ये क्या हो गया, एक बटा दो ए बी डी। नहीं, ऐसा हो ही नहीं सकता, गलत है। क्यों, इसमें हाफ कहां से आ जाएगा भाई, ए ए जुड़ता है तो टू ए होता है ना, तो वैसे अगर ये दो बार जुड़ेगा तो ये बच्चा टू ए बी डी होगा। क्या होगा, टू ए बी डी होगा। आप सही है, आप कोई दिक्कत नहीं किसी को, नहीं ना। हाँ, इसमें आप त्रिभुज भी लिख सकते हो या फिर टू ए बी डी भी लिख सकते हो, चाहे इसको ऐसे भी लिख लो ट्रायंगल टू ए बी डी। हाँ ठीक है, तो जब दो इधर आएगा दूसरी साइड में, तब ये बनेगा half triangle A B C equal A B D. ठीक है, अब ये आपका बन गया इक्वेशन नंबर फर्स्ट। क्या बन गया आपका, इक्वेशन नंबर फर्स्ट, समीकरण नंबर एक हो गया। इसको लिख लीजिए, कोई डाउट है तो बता दीजिए। देखो कुछ लोग कंफ्यूज होंगे, तो बेटा चाहे तो तुम इसको टू ए बी डी ऐसे लिखो या केवल टू ए बी डी लिखो, त्रिभुज का बिना चिन्ह लगाए, मतलब दोनों का एक हुआ। यहाँ पे हर कोई जान रहा है कि त्रिभुज की बात हो रही। ठीक है, आगे बढ़े, चलिए इतना लिख लीजिए फटाफट। अभी तक हमने क्या देखा, अभी तक हमने देखा त्रिभुज ए बी सी में ना। अब हम छोटे छोटे त्रिभुजों का हिसाब करेंगे त्रिभुज ए बी डी में। अब इधर वाले त्रिभुज में आ जाएंगे क्योंकि हमें इसी से संबंधित कुछ लाना है ना। हम्म, कर लेंगे ना। चलो देखो नीचे लिखो, हिंदी में लिखेंगे, ठीक है। लिखिए त्रिभुज ए बी डी में, ध्यान देना ए बी डी में हम की, केवल आधा त्रिभुज की बात कर रहे हैं, सिर्फ आधे त्रिभुज की बात कर रहे हैं। ए बी डी में लिखो B E is the median of, भैया हो इसको अलग बना दें तुम्हें समझाने के लिए, देखो अलग बना दें तो तुम ज्यादा समझ पाओगे, समझना। ये क्या है, ये ए बी डी है। देखो बेटा उसी का एक पार्ट है, मैं निकाल के यहां लाया हूं तुम्हें समझाने के लिए, समझना। यहाँ पे डी है, यहाँ पे बी है, ठीक है, डन। वो जो गंदा वाला गोचा है वो डी है, इधर वाला बी है, समझना। कहीं भी कुछ भी नाम लिख लो, लेकिन जैसे यहां नाम लिखा वैसे ही लिखना है। इसमें एक लाइन ई खींची गई है, इसे तुम समझने की कोशिश करना। ये ऐसे खींची गई है ना, तो बेटा जो ये बीई है ना, ये इस त्रिभुज की माध्यिका है। क्या है? माध्यिका है। और माध्यिका हमेशा त्रिभुज को दो बराबर भागों में बांटती है। क्या करती है? माध्यिका हमेशा त्रिभुज को दो बराबर बराबर भागों में बांटती है। तो हम इस त्रिभुज में क्या करेंगे बेटा, लिख लो बीई, त्रिभुज ए बी डी में बीई त्रिभुज ए बी डी की माध्यिका है। क्या है? माध्यिका है। इंग्लिश वाले लिख लेंगे, in triangle A B D B is the B E is the median of A B D. ठीक है, तो ऐसी स्थिति में बेटा जो ए ई है वो डी ई के बराबर होगी। कौन? ए ई जो है वो डी ई के बराबर होगी। भाई सीधी सी बात है, अगर ये माध्यिका है तो इसको आधा आधा बांटेगी कि नहीं बांटेगी ना, तो लिखो ए ई इक्वल डी ई। ये शॉर्टकट में लिख दे रहे हैं, तुम्हारे काम आएगा अभी। भैया हो देखो, यहाँ समझो, आओ समझो। अगर ये त्रिभुज ए बी डी था, ये एक माध्यिका हो गई। माध्यिका मतलब जो बीच में से काटती है। अरे ये त्रिभुज को थोड़ा घुमा लो, अगर अगर इसको ऐसे कर लो घुमा के तो तुम्हें ज्यादा समझ में आएगा। वो थोड़ा टेढ़ा बना है, अलग तरह का ऐसे बना है। अब समझो, आ, ये ए डी है, देखो बेटा आप समझो, ये अब सीधा बनाया मैंने, अब मैंने सीधा बनाया, इसी त्रिभुज को मैंने सीधा कर लिया बस। समझो ये जो बी था ना, मैंने इसको ऊपर लिख दिया, मतलब इसको मैंने ऐसे घुमा दिया पकड़ के बस, और कुछ नहीं किया। तो भाई हो, अगर इसको ये आधा आधा काट रहा है ना, तो ये दोनों बराबर होगा आपस में, नहीं होगा ना बराबर? यानी ए ई बी डी के क्या होगा, सॉरी बी डी नहीं यार, ये ई डी बराबर होगा ना। तो वही चीज तो मैंने लिखा है। चलो आगे, अब देखो त्रिभुज बी ई ए, यहां पे लिखो त्रिभुज, फटाफट लिखो बी ई ए बराबर B E D, B E D, यानी ये त्रिभुज इस त्रिभुज के बराबर होगा। नीचे लिखो त्रिभुज B E D, B E D बराबर ट्रायंगल बी ई ए। ठीक है, चाहे इसको पहले लिखो इसको बाद में लिखो, या इसको पहले लिखो इसको बाद में लिखो, इसमें कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। अब देखो ए बी डी जैसे ऊपर करे हैं ना इसको जोड़ के, वैसे सब कुछ इसमें भी करना है, कुछ नया नहीं करना है, वैसे सब कुछ करना है। ठीक है, तो नीचे अभी एक लाइन दिख रहा है तो मैं नीचे और लिख दे रहा हूं, समझते चलना, कोई दिक्कत नहीं लेना आप। लिखो ट्रायंगल पूरा पूरा A B D, A B D बड़के वाले में, इसके बराबर हम लिख सकते हैं इन दोनों त्रिभुजों को जोड़कर ए बी ई धन बी ई डी है ना, ठीक है। तो चलो लिखो, या फिर इसे ऐसे भी लिख सकते हो बी ई ए और प्लस ये दूसरा वाला बी ई डी, ठीक है। तो लिखो ट्रायंगल बी ई ए धन ट्रायंगल बी ई डी, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं ना। बी ई डी, भाई सीधी सी बात है, मोटा मोटा समझ लो। देखो बेटा ये ट्रायंगल और ये ट्रायंगल दोनों को जोड़ रहे हैं, दोनों को क्या कर रहे हैं, आपस में जोड़ करके ये पूरा बड़का वाला बना रहे हैं बस। हाँ तो क्या बुराई है, यही तो कर रहे हैं ना इधर, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं ना। अब बेटा देखो यहाँ पे एक चीज समझो, हमें बी ई डी में ही सिद्ध करना था ना, बी ई डी लाना था सिद्ध करने में और ए बी सी लाना था, बी ई डी लाना है, ए बी सी लाना है, लेकिन यहाँ पर ए बी सी तो अभी है नहीं, तो हम क्या करेंगे, बी ई ए को यहाँ से हटा देंगे, क्योंकि बी ई ए जो है बी ई डी के बराबर है। इसके आगे अब हम उधर साइड में करेंगे। आइए समझिए, देखिए बहुत ही दिल लगा के समझेंगे तो पूरा समझ में आएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। जहां तक नीचे लिखे हैं उसके बाद इधर आ जाइए, जल्दी से इधर आ जाइए फटाफट, बिल्कुल देर नहीं करना। अगर आप कहोगे तो मैं कैमरा इधर भी घुमा दूंगा, कोई दिक्कत नहीं। हाँ चलो समझते जाना, बस बड़ा प्यार से समझो। आओ चलो चलो समझाते हैं। लिखो बेटा ट्रायंगल ए बी डी बराबर, हाँ लिखो यहाँ पे ट्रायंगल ए बी डी बराबर, ए बी डी बराबर लिखो, इसकी जगह पे हम लिख देंगे बी ई डी। क्यों लिख देंगे, क्योंकि ऊपर देखो B E A B E D के बराबर है, बराबर है ना बच्चा। तो चलो लिखो फटाफट, फटाफट लिखो, बी ई डी धन B E D, triangle B E D plus triangle B E D. देखो मैंने बराबर क्यों लिख दिया, क्योंकि ये आपस में बराबर था, यानी इसकी जगह पर इसको लिखा जा सकता है, और ये तो ऑलरेडी था इसलिए ऐसा हो गया। तो अब ये triangle A B D equal to triangle B E D, यहाँ ये बन जाएगा एक बटा दो triangle A B D equal triangle B E D, ठीक है। थोड़ा इसमें ट्रायंगल का चिन्ह लगा लो, हल्का गंदा सा बन गया है तो थोड़ा संभल जाओ, लिख लीजिए, ये ट्रायंगल लगा दीजिए A B D equal B E D. Triangle का चिन्ह लगा लो या ना लगा लो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। त्रिभुज सब जानने त्रिभुजा लिखा है। चलो इतना हो गया, इसमें कोई दिक्कत नहीं किसी को। तो बेटा अब इनको क्या करोगे आप, इनको क्या करोगे भाई, हाफ ए बी डी बराबर बी ई डी जो बनाना, ये आपका एक प्रकार से एक त्रिभुज बन गया, बन गया कि नहीं? इतना लिख लो जल्दी से, फटाफट फटाफट लिखो, ये जल्दी से लिखो फिर आगे बढ़े।
हो गया। चलो ये आपका इक्वेशन नंबर एक अलग हो गया, इक्वेशन नंबर आपका सेकंड हो गया। इक्वेशन नंबर फर्स्ट कहीं मिला था, ये मिला था, मिला था ना। हमें सिद्ध क्या करना था, क्वेश्चन दिखाओ, क्वेश्चन देखो एक सेकंड फिर जाना। क्वेश्चन देखो, कह रहा था कि एक बटा चार ए बी सी के बराबर है बी ई डी, ठीक है। चलो आंसर आ गया। कुछ लोग सोच रहे होंगे कैसे, ये तो बड़ा घूम फिर गया, आंसर आ गया। देखो कैसे, देखो बेटा जो ट्रायंगल ए बी डी है ना, वास्तव में ए बी डी की जगह पे हम हाफ ए बी सी लिख सकते हैं। यहाँ ध्यान दो, समीकरण एक से ए बी डी की जगह पर हाफ ए बी सी लिख सकते हैं। तो ये ऐसे हो जाएगा, एक बटा दो ऐसे रहेगा, इसकी जगह पर हाफ ए बी सी कोष्ठक बंद और बी ई डी। कोई दिक्कत नहीं किसी को ना। ए बी डी की जगह पे समीकरण एक से हम इसको पूरे को लिख देंगे, इनका अंदर में गुणा करेंगे बेटा तो ये एक बटा चार हो जाएगा और A B C equal B E D हो गया। लिख दो इति सिद्धम, अतः सिद्ध हुआ, अतः सिद्ध हुआ। लेकिन इसको थोड़ा और अच्छे से लिख लोगे तो ज्यादा बढ़िया रहेगा। एक ही बार में लिख लो, काहे बार बार लिखोगे। जहां भी इसे लिखिए, ये तो मैं जल्दी जल्दी में लिख दे रहा हूं, आप लोग ध्यान देना, तुरंत मत लिखते चलो। जब भी लिखा करो ऐसे वन अपान फोर ये triangle A B C equal triangle B E D, बस लिख दो इति सिद्धम, अतः सिद्ध हुआ। ठीक है, देखिए समझने वाला चीज है, थोड़ा टाइम लग सकता है क्योंकि इसमें बहुत आसान नहीं है कि बस खटाखट करते जाओ, समझने वाली चीजें हैं। ठीक है, डन, आगे बढ़े। एनी डाउट बताओ, जल्दी करो, हो गया। चलिए स्क्रीनशॉट लीजिए, मैं सामने से डोलता रहता हूं इसलिए कि आप लिख सको, ऐसा नहीं कि एक जगह में जाम हो जाऊं छुपा करके, नहीं, मैं ऐसे डोलता रहता हूं डगर मगर कि तुम इधर वाला देख के लिखो, उधर वाला देख के लिखो। चलो अगले क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं, बहुत जल्दी करिए, जिनको स्क्रीनशॉट लेना वीडियो पुश करके लिखिए। आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत जल्दी। तीसरा क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर देखिए, ध्यान दीजिए, गौर करिए क्या कहता है। कह रहा कि बेटा दर्शाइए समांतर चतुर्भुज के दोनों विकर्ण उसे बराबर क्षेत्रफलों वाले चार त्रिभुजों में बांटते हैं। ये क्या करना हमें दर्शाना मतलब प्रूव करना। इंग्लिश में बात करें तो इंग्लिश में कुछ ऐसे इसको बोलेंगे, so that the diagonal of a parallelogram, so that the diagonal of a parallelogram divide it into four triangle of equal area, so that the diagonal of a parallelogram divide it into four triangle of equal area. ये हमें करना है, प्रूव करना है। चलिए सबसे पहले हम आपको एक फिगर दिखाते हैं। देखो बेटा, ये कह रहा है कि एक समांतर चतुर्भुज है, मतलब एक पैरेललोग्राम है। तो भैया हो बाबू हो, बना लो ना एक पैरेललोग्राम, रोका किसने है? हाँ ये लो, ये लो एक पैरेललोग्राम बना लो।
हाँ ये लो, मैंने क्या किया, एक पैरेललोग्राम बना लिया टेढ़ा मेढ़ा। कह रहा कि इसके जो ये डायगोनल है जो मैंने अभी खींचा, ध्यान देना, अगर मैं बेटा इसका नाम लिख देता ए बी सी डी, अगर मैं इसका ए बी सी डी नाम लिखा होता तो ये डायगोनल ए सी हो गया, एक डायगोनल बी डी हो जाएगा। मान लो इसके कटान बिंदु को ओ से लिख देते हैं, ओ फॉर आउल, आउल मतलब उल्लू। हम्म ठीक है, आप समझो। कह रहा है कि जो विकर्ण है एसी और ये विकर्ण बी डी, इस त्रिभुज को चार बराबर बराबर भागों में बांट रहे हैं, ऐसा सिद्ध करो, ऐसा प्रूव करो। चलो लिखो, a parallelogram ABCD with diagonal AC and BD, लिखो दिया है, यहाँ पे लिखिए हल गिवन, हिंदी में लिखिए दिया है। क्या लिखेंगे, हिंदी वाले लिख लें, मैं बोल रहा हूं लिखूंगा नहीं। लिखो क्या दिया है, हिंदी में लिखिए, एक त्रिभुज, एक त्रिभुज, सॉरी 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 सॉरी, एक चतुर्भुज ए बी सी डी जिसके दो विकर्ण ए सी और बी डी हैं। लिखो दिया है एक चतुर्भुज ए बी सी डी जिसके दो विकर्ण ए सी और बी डी हैं। इंग्लिश मीडियम वाले लिखेंगे, गिवन में लिखो a parallelogram ABCD with diagonal AC and BD. Given में लिखो a parallelogram ABCD with diagonal AC and BD. ठीक है, नीचे लिखिए सिद्ध करना है, सिद्ध करना है हिंदी में लिखेंगे, इंग्लिश में लिखेंगे टू प्रूव। टू प्रूव क्या करना है बेटा, सिद्ध क्या करना है, ए ओ बी, इसको ले लो ऊपर वाला, आ, इसको थोड़ा बड़ा सा लिख दो, लिखो प्रूफ क्या करना है, ट्रायंगल ए ओ बी, मतलब ए ओ बी ये ट्रायंगल इक्वल है किसके, ट्रायंगल सी ओ बी। ठीक है, डन। ये चारों आपस में बराबर हैं, सी ओ बी या फिर बी ओ सी लिखो, कुछ भी लिखो तुम। चलो आगे जगह है, हाँ जगह है, ठीक है। C O D, C O D equal D O A, इनको तुम अलग तरीके से भी लिख सकते हो, ऐसा नहीं कि ऐसे ही लिख सकते हैं। हम ए ओ बी को बी ओ ए भी लिख सकते हैं, तो कहीं अगर ऐसे मिलता है तो कंफ्यूज ना होना। सी ओ बी को बेटा हम बी ओ सी भी लिख सकते हैं, ठीक है। और मैंने तीन लिखा ना, वहां पे चारों लिख दिया है। सी ओ डी, सी ओ डी को हम कहीं कहीं डी ओ सी भी लिख सकते हैं, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। नहीं तो ये कहो कि आप तो ऐसे लिख रहे हो काहे, ऐसे नहीं ऐसे होता है, ठीक है। चलो आगे बढ़े, अब ध्यान देना। अब लिखिए अगली लाइन लिखिए, इतना हो गया। अब नीचे लिखिए प्रूफ। अब हम क्या करने चल रहे हैं, प्रूफ करने चल रहे हैं जो करना था। लिखिए चतुर्भुज के विकर्ण एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं। हिंदी वाले लिख लेंगे ऐसा, इंग्लिश वाले लिखेंगे क्या लिखेंगे भाई, the diagonal of parallelogram, the diagonal of parallelogram are bisect each other, are bisect each other. ठीक है, इतना हो गया। अब नीचे लिखो बेटा ट्रायंगल यहाँ पे लिखिए ट्रायंगल ए ए बी सी में, किसमें, त्रिभुज ए बी सी में लिखो। देखो ए बी सी मतलब ये इतना ट्रायंगल ऊपर वाला, ये वाला छोटका हिस्सा, ये वाला, तो इसमें क्या है बेटा, ए ओ बराबर है ओ सी के। ए ओ ओ सी के क्यों बराबर है, क्योंकि इसमें ओ बी क्या है, माध्यिका है। लिखो आगे लिखो, क्या लिखोगे, ओ बी माध्यिका है, या फिर इंग्लिश में लिखोगे the O B is the median, ठीक है। लिखो यहां पर कोष्ठक में लिख लो भाई, आ, क्योंकि ओ बी माध्यिका है और माध्यिका हमेशा ही त्रिभुज को दो बराबर भागों में काटती है। माध्यिका जो होती है हमेशा त्रिभुज को दो बराबर भागों में काटती है, ये सबको पता है, तो इसलिए ये इतना हो जाएगा। अब देखो बेटा, अगर ए ओ ओ सी के बराबर है और ये इसमें क्या है, माध्यिका है ओ बी, तो कोई भी त्रिभुज, एक एग्जांपल ले लो छोटा सा, अगर ये ऐसा है, इसमें बीच में मान लो ये माध्यिका हो गई जिसका नाम हम एडी रख देते हैं, तो समझना जो माध्यिका एडी है ना वो हमेशा इस त्रिभुज को दो बराबर बराबर भागों में बांट देती है, यानी ए ये डीसी और ए डी ई ये आपस में बराबर होंगे। तो वही कंडीशन यहां भी होगी, triangle A O B equal triangle इधर का बी ओ सी बराबर हो जाएगा, ठीक है। ए ओ बी बराबर क्या हो जाएगा, बी ओ सी। देखो मैं सी बोल रहा हूं लेकिन डी लिख रहा है, ये थोड़ा एक स्टेप आगे चल रहा है। ये क्या हो जाएंगे, आपस में बराबर हो जाएंगे, क्योंकि माध्यिका इनको दो बराबर बराबर भागों में बांट रही है। तो भैया हो बाबू हो, ये इक्वेशन नंबर पहला हो जाएगा। क्वेश्चन स्क्रीन से हटा दीजिए, आगे बढ़िए। हमने क्या किया, ट्रायंगल ए बी सी में लिया था अभी तक आधे में, नीचे वाला आधा अभी छोड़ा हूं ए सी डी। अब नीचे लिखो त्रिभुज बी सी डी में ले लो, चलो बी सी डी। हाँ पहले मैंने इधर वाले में इतने में लिया था, ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हमें ऐसा ही कुछ सिद्ध करना है, ऐसा ही कुछ सिद्ध करना है, तो हम ऐसा ही कुछ करेंगे, समझो, चलो समझो। अब क्या करोगे, लिखो ट्रायंगल, ट्रायंगल बी सी डी में, बी सी डी में, बी सी डी में, देखो भाई ये ओसी इसमें माध्यिका है, याद रखना बाबू, ओसी क्या है, माध्यिका है। अगर ओसी माध्यिका है तो ये ओबी और ओडी बराबर होगा भाई, सीधी सी बात है। लिखो ओबी इक्वल ओडी, ब्रैकेट में लिख लो क्योंकि ओसी माध्यिका है। क्या है? ऐसा इसलिए है क्योंकि ओसी क्या है, माध्यिका है। इसमें किसी को कोई दिक्कत, कोई परेशानी नहीं ना। चलो अब आगे लिखो फिर, ट्रायंगल बीओसी, ट्रायंगल बीओसी बराबर सीओडी। ये क्यों है भाई? ट्रायंगल बीओसी बराबर सीओडी बराबर इसलिए है क्योंकि ये माध्यिका इसको दो बराबर बराबर भागों में बांट रही है, तो बीओसी बराबर हो जाएगा ट्रायंगल सीओडी, ठीक है, सीओडी। ये हो गया इक्वेशन नंबर सेकंड। कोई दिक्कत, कोई परेशानी नहीं ना। अब नीचे लिखो, इन ट्रायंगल एसीडी, ACD, देखो हम इसमें हर एक पक्ष को शामिल कर रहे हैं, अगर आप ध्यान दो। सबसे पहले हमने ABC लिया, यानी ये इतना पार्ट लिया, हमारा हाथ ध्यान से देखो, ये इतना पार्ट पहली बार लिया, दूसरी बार में हमने ये इतना पार्ट लिया, तीसरी बार में हम ये इतना पार्ट लेंगे, मतलब पूरा कवर करेंगे तभी तो हम सिद्ध कर पाएंगे ना। नीचे लिखो ट्रायंगल ACD में, मैं इसको मिटाऊंगा, ठीक है, लिखो ACD में, लिख रहे हो ना, ACD में लिखो बेटा AO बराबर OC। क्या लिखोगे? AO बराबर OC, ब्रैकेट में लिखो क्योंकि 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 क्या है इसमें माध्यिका है ना, OD क्या है, OD माध्यिका है। चलो लिख लिए, तो जैसे उसमें लिखे थे वैसे इसमें आगे करिए। चलिए आगे देखते हैं फटाफट, आगे बढ़ते हैं। देखो बेटा जैसे मैंने उसमें बताया वैसे इसमें भी करना है, जैसे उधर करते आए हो दो में वैसे इसमें भी कर लेंगे। देखो ये अगर आप इसमें ले रहे हो ACD में, तो इसमें OC और OA बराबर है। क्यों बराबर है? क्योंकि OD क्या है, माध्यिका है। तो अगर ये माध्यिका है बेटा तो ये त्रिभुज दोनों आपस में बराबर होंगे। तो आप लिखो triangle, triangle COD, COD लिखो यहाँ पे, इसलिए triangle COD equal triangle triangle A D A O D, ठीक है, AOD लिख लो या फिर इसे DOA भी लिख सकते हो, मतलब एक होता है, ठीक है। तो ये आपका इक्वेशन नंबर थर्ड हो गया। समझते चलो, हमने अभी तक तीन पार्ट शामिल किया बेटा, पहले ये लिया, फिर ये लिया और अब ये लिया। अब अगर आप ध्यान दो तो ये और ये और ये में चारों आ गया चारों तरफ से, अब कुछ बचा नहीं है कि बचा है कहीं? नहीं बचा ना, सब हो गया ना। आप लिखो, आ, हिंदी वाले लिखेंगे समीकरण एक कामा समीकरण दो कामा समीकरण तीन से। इंग्लिश मीडियम वाले लिखेंगे by equation first comma second comma third से। लिखो। अब अगर आप पीछे सारा इक्वेशन देखो अभी जो मैंने लिखा था, तो वहां से आपको क्या मिलेगा? वहां से आपको यही मिलेगा जो आपको यहाँ पे करना था। Triangle A O B, A O B बराबर ट्रायंगल बी, भाई ट्रायंगल का चिन्ह बना लो छोटा सा, अच्छा रहेगा। ट्रायंगल बी ओ सी बराबर ट्रायंगल सी ओ डी, क्या सी ओ डी बराबर ट्रायंगल डी ओ ए। यही तो सिद्ध करना था ना, यही तो सिद्ध करना था ना, तो लिख दो अतः सिद्ध हुआ, अतः सिद्ध हुआ। इंग्लिश मीडियम वाले लिखेंगे हैंस प्रूव्ड, सिद्ध हुआ। देखो एक चीज और समझो, हो सकता है कहीं आपकी किताब में इसकी जगह पे बी ओ डी ए लिखा हो, तो बी ओ ए भी हो सकता है। देखो बाबू यहां से आप ऐसे समझो, मोटा मोटा मैं एक चीज समझा देता हूं, यहां से समझो, जैसे अगर यहाँ ओ है, यहाँ बी है, यहाँ ए है, ये एक त्रिभुज है, इसका हमें नाम लिखना है, तो हम यहां से भी गिन सकते हैं बी ओ ए, ऐसे भी लिख सकते हैं इसे ट्रायंगल बी ओ ए, या फिर इसे ट्रायंगल ए ओ बी भी लिख सकते हैं। यानी इधर से भी शुरू कर सकते हैं, इधर से भी कर सकते हैं, लेकिन इसको हम ऐसा नहीं करेंगे ओ ए बी या फिर ओ बी ए, ऐसा नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि जो एक प्रकार से अगर देखा जाए जो समकोण होता है जिसपे हम मान रहे हैं, वहां से नहीं शुरू किया जाता है। अगर समकोण त्रिभुज होता है तो ऐसा नहीं किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर ऊपर देखेंगे तो एक प्रकार से वो केंद्र में बन रहा है, इसलिए ऐसा हम नहीं कर रहे हैं फिलहाल। अगर इसके बारे में और डीपली बात करें तो बहुत सारी बातें हैं, लेकिन उतना टाइम तो है नहीं, तो यहाँ पर आपको इतना ही मतलब था, ठीक है। इसमें कोई डाउट है तो बताइए, जल्दी से लिखिए, स्क्रीनशॉट लीजिए और फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। बहुत जल्दी करिए, सुपर फास्ट। चलें आगे बढ़ें, चलो भाई फटाफट डन। प्रश्नावली आपका होगा 9.3 क्वेश्चन नंबर 5। बहुत ही ध्यान से देखिएगा, बड़ा आसान क्वेश्चन है, बड़ा मजेदार है, सिर्फ थोड़ा सा आपको दिमाग लगाना है, ठीक है। क्वेश्चन कह रहा बच्चों, क्या कह रहा है स्क्रीन पे देखो, हिंदी इंग्लिश में दोनों लैंग्वेज में बताऊंगा। हिंदी में आपको दिख रहा क्वेश्चन स्क्रीन पर देख लीजिए, इंग्लिश में मैं पढ़ देता हूं। कह रहा कि D E and F are respectively the mid point of the side B C, C A and A B of triangle A B C. यानी इनका कहने का ये मतलब है कि डी ई एंड एफ ये रिस्पेक्टिवली मिड पॉइंट हैं। कौन कौन? डी यहाँ पे दिख रहा है ना, ई और एफ, ये रिस्पेक्टिवली क्या है? मिड पॉइंट है, मतलब क्रमशः क्या है? मध्य बिंदु है किसके? त्रिभुज एबीसी के। आगे कहता है B C A B and sorry C A and A B of A B C, इतना हो गया मैंने बता दिया।
और इसमें कुछ है ही नहीं। कह रहा कि सो that, अब दिखाना है, सिद्ध करना है। क्या सिद्ध करना है? ट्राइंग वो पैरेललोग्राम जो है आ, कौन सा, B D E F parallelogram है, ये सिद्ध करना है, यानी समांतर चतुर्भुज है सिद्ध करना है। क्या? बी डी ई एफ, यानी बी डी ई एफ, यानी ये जो हमें हाथ रखा हूं इसको पूरे को क्या करना है, इसको पैरेललोग्राम सिद्ध करना है। ठीक है, बहुत आसान है। हिंदी में क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर दिख रहा है, आप देख लीजिए। सबसे पहले हम लिखेंगे जो भी इसमें हमें दिया है। <clears throat> आप यहाँ पे लिखिए हल, ठीक है, हल लिख लेंगे ना सभी, लाइट चली गई इसलिए थोड़ा कम है। तो हल में आप देखिए बाबू, ध्यान से देखिए, यहाँ पर एफ ई जो है वो पैरेलल है बी सी के, बताओ है कि नहीं? एफ ई यानी ये एफ ई यानी ये जो लाइन है वो भैया बी सी के पैरेलल है कि नहीं? पैरेलल का मतलब क्या होता है? ऐसे ऐसे दोनों बराबर बराबर जाए, जैसे रेल की पटरी होती ना, समझ रहे हो? तो एफ ई क्या है बेटा, बी सी के पैरेलल है, इतना तुम लिख सकते हो। अगर एफ ई बी सी के पैरेलल है तो बेटा इसको हम लिख सकते हैं कि F E equal one upon two यानी हाफ बी सी। ये हो सकता है, बताओ ये हो सकता है कि नहीं? भाई सिंपल सी बात है, ये हो सकता है। कैसे हो सकता है? By mid point theorem. अगर जिनको मिड पॉइंट थ्योरम नहीं पता है वो कमेंट करके बताएंगे, उन्हें बताया जाएगा ये बताया गया है। लिख लीजिए by mid point theorem, theorem, ठीक है, मध्य बिंदु की जो प्रमेय है उसके अकॉर्डिंग ये ऐसा हो सकता है। भाई सीधी सी बात है, वैसे भी अगर आप ध्यान दीजिए तो ये ई एफ बी सी का आधा नहीं दिख रही है, दिख रही है ना? वैसे भी बी सी देखो इतनी बड़ी लाइन है और ई एफ छोटी है, लेकिन इसे जो मध्य बिंदु की ओ सॉरी मिड पॉइंट की थ्योरम है उसमें डीपली डिस्क्राइब किया गया है। ये हो गया पहला जो हमें इसमें था मिला। आगे देखिए अब बी डी, इसी प्रकार बी डी लिखिए, B D equal half B C, half B C. ये तो सिंपल सा है, इसमें कोई थ्योरम नहीं लगाना है। देखिए बी सी एक पूरा पूरा रेखा है और डी अगर इसका मध्य बिंदु है तो भैया सिंपल सी बात है, जो बिंदु डी है वो बी सी को दो भाग में बांटेगा। अगर इसको दो भाग में बांट रहा है तो B D equal half B C होगा। सीधी सी बात है, इतना आप लोग जानते हो, इसमें कुछ जानना है नहीं। अब नीचे लिखो एफ ई समांतर है बी डी के, एफ ई जो है वो बी डी के भी समांतर है, तो लिखो फटाफट इतना हो गया। आगे लिखो, एफ ई समांतर है बी डी के। फिर अभी तक हम क्या कर रहे थे, एफ ई समांतर बी सी कर रहे थे। एफ ई समांतर, ये मैंने बी सी पूरा पूरा कर लिया। अब एफ ई समांतर है बी डी के, तो अगर एफ ई बी डी के समांतर है बेटा तो इसमें भी मिड पॉइंट थ्योरम लगेगा, तो एफ ई इक्वल हो जाएगा क्या, B D. F E equal क्या हो जाएगा, बी डी। लिखिए, आमने सामने की भुजाएं बराबर व समांतर हैं। लिखिए, आमने सामने की भुजाएं, आमने सामने की भुजाएं बराबर व समांतर हैं। ठीक है, बराबर व समांतर हैं। ये लिखते जाइए आप लोग, नहीं समझ में आएगा बिल्कुल बता देना, टेंशन मत लेना एक पैसे का भी। ठीक है, आगे बढ़ें। चलो अब लिखिए, नीचे लिखिए, इफ लिए, इफ लिए बी डी और कौन, B D E F, E F एक समांतर चतुर्भुज है। क्या है, एक समांतर चतुर्भुज है। ये प्रूव्ड हो गया, ये पहला पार्ट हो गया। कुछ नहीं करना था, कितना सिंपल सा था भैया। अगर थोड़ा सा भी आपने समझा तो समझ में आ गया होगा। इसमें दिया गया था कि एक त्रिभुज एबीसी दिया गया है जिनकी ए बी का मध्य बिंदु ई है, ए सी का मध्य बिंदु एफ है और बी सी का मध्य बिंदु डी है। तो कह रहा था दिखाइए कि जो ये है आपका बी डी ई एफ एक समांतर चतुर्भुज है, ये सिद्ध करना था। तो दो कंडीशन मिल गई आपको, कौन कौन सी? पहला देखो भाई, एफ ई समांतर था बी सी के, और अगर एफ ई बी सी के समांतर है तो F E equal half B C हो जाएगा मिड पॉइंट थ्योरम से। अब मिड पॉइंट थ्योरम नहीं पता तो कमेंट करके बताना, वो भी बता दिया जाएगा। हाँ, और इसी तरह से बी डी, बी डी ये हाफ बी सी के बराबर होगा, इसमें तो कोई थ्योरम लगाना ही नहीं है क्योंकि बी सी एक भुजा है और डी उसका मध्य बिंदु है, तो मध्य बिंदु जो होता है हमेशा भुजा को दो बराबर भाग में बांटता है, इसलिए हम इसको ऐसा लिख सकते हैं। अब आगे देखिए, यह देखिए, समझिए, एफ ई ये समांतर है बी डी के, एफ ई बी डी के समांतर है, तो एफ ई बराबर बी डी हो जाएगा। बहुत भाई सिंपल सी बात है, एफ ई बराबर क्या हो जाएगा, बी डी हो जाएगा। आमने सामने की भुजाएं क्या होती हैं, बराबर व समांतर होती हैं, सीधी सी बात है। हो गया, पहला हो गया। अगला पार्ट इसका देखिए, सेकंड पार्ट देखिए, प्रश्नावली आपका 9.3 क्वेश्चन नंबर पांचवा का सेकंड पार्ट। कुछ चीजें पहले से लिख दी गई हैं जिससे आपका क्वेश्चन आराम से और जल्दी से हो जाए। ठीक है, ये फिगर बना है, अभी इसका जस्ट पहला पार्ट आपने देखा। आइए देखिए क्या कहता है।
क्वेश्चन जो भी है आपके सामने स्क्रीन पर है, आप इसे देख सकते हैं, समझ सकते हैं। कह रहा था कि डी ई और एफ क्रमशः त्रिभुज ए बी सी की भुजाओं डी सी, सी ए और ए बी के मध्य बिंदु हैं, तो दर्शाइए, क्या दर्शाना है कि एरिया ऑफ डी ई एफ, यानी जो त्रिभुज डी ई एफ का क्षेत्रफल है, ये डी ई एफ, ये एक बटा चार ए बी सी के बराबर है। ठीक है, पहला पार्ट तो हमने ऐसे कर दिया, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन बच्चों ये हम इसको ई को इधर लिखेंगे, एफ को इधर लिखेंगे। आप किसी को किसी तरफ लिख दो, कोई फर्क नहीं पड़ता है। आप इसे चाहे तो ई एफ बोलो या एफ ई बोलो, ई एफ और एफ ई में कोई अंतर नहीं है, लेकिन जो हम लिख रहे हैं इधर साइड में वो हमारा उल्टा हो जाएगा थोड़ा सा। तो आप लोग शुरू से ही अगर ऐसे लिखेंगे तो ठीक है, नहीं तो एक ही जैसे लिखना, बाद में अदली बदली नहीं करना, ठीक है। पहले पार्ट में इनका नाम का कोई ज़्यादा मतलब नहीं था, इसलिए पहले पार्ट में हमने कुछ नहीं किया, लेकिन अब सेकंड पार्ट से इनका मतलब है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ें। देखिए बच्चों, यहाँ पर जैसे अभी हमने सिद्ध किया कि त्रिभुज कौन सा, B D E F, B D E F एक क्या है, क्या है, समांतर चतुर्भुज है ना। उसी तरह से इसमें D C E F, D C E F और D E A F, D E A F और ये दूसरा वाला B D E F, B D E F, ये भी क्या है, एक समांतर चतुर्भुज हैं। तो बच्चों अगर ये समांतर चतुर्भुज हैं तो यहाँ पे ध्यान देना, जो डी ई एफ होगा यानी एरिया ऑफ डी ई एफ, ये इसका एरिया जो है वो डी सी एफ के बराबर होगा। किसके, डी सी एफ के बराबर होगा, नहीं डी सी ई के बराबर होगा। देखो डी सी ई, इधर ई है ना, तो यहाँ पर आप लिखोगे बेटा ई, ठीक है। देखो कैसे भाई, सिंपल सी बात है, आप जरा एक मिनट के लिए सोचो, ये डी सी ई एफ क्या है, एक समांतर चतुर्भुज है। तो बेटा अगर डी ई इसका एक विकर्ण है तो इस चतुर्भुज को दो बराबर भागों में बांटेगा ना, दो बराबर भागों में बांटेगा ना, तो वही तो मैंने लिखा और कुछ थोड़ी किया है। यहाँ पे देखो लिखा भी है, क्योंकि समांतर चतुर्भुज डी सी ई एफ को विकर्ण डी एफ दो बराबर भागों में बांट रहा है, लेकिन यहाँ पर विकर्ण डी एफ नहीं बल्कि डी ई है। क्या है, डी ई है, ठीक है, अब कोई दिक्कत नहीं। Okay, D C E F, okay. आगे देखिए उसी तरह से अगला डी ई एफ जो होगा वो ए ई एफ के बराबर होगा। डी ई एफ वो ए ई एफ के बराबर होगा। बराबर क्यों होगा, क्योंकि इसका जो विकर्ण ई एफ है, क्या है, विकर्ण ई एफ या एफ ई कुछ भी बोल सकते हो, इसे दो बराबर भागों में बांट रहा है, तो ये इतना हो गया, इसमें किसी को कोई तकलीफ नहीं। अब नीचे आओ, नीचे आओ भाई, एक चीज इसमें और हो सकता है, जो डी ई एफ है बेटा वो बी डी एफ के बराबर होगा। किसके, बी डी एफ के भी बराबर होगा। भाई सीधी सी बात है, देखो बी यहाँ पे क्या था, डी ई एफ ना, डी ई एफ, ये ये बी डी एफ के भी बराबर होगा। क्यों बराबर होगा? जब बी डी ई एफ एक समांतर चतुर्भुज होगा, फिर से देखना, बी डी ई एफ एक समांतर चतुर्भुज होगा तो विकर्ण डी एफ इस समांतर चतुर्भुज को दो बराबर भागों में काटेगा ना, तो वही चीज तो यहाँ लिखा है, ठीक है, समझ गए ना। इसको लिख लिया। अब इसे आप मान सकते हो ये ए हो गया इक्वेशन नंबर, ये बी हो गया, ये इक्वेशन नंबर सी हो गया, कुछ भी आप मान सकते हो इस तरह से, ठीक है, समझ गए ना। अब नीचे आप लिखिए त्रिभुज, यहाँ पे लिखिए त्रिभुज ए बी सी बराबर, भाई सीधी सी बात है, फटाफट लिखते चलो, area of A E F, सबको जोड़ेंगे, इसमें चार बन रहा है ना अलग अलग, भाई चार अलग अलग त्रिभुज बन रहा है पूरे चतुर्भुज को मिला करके, तो सबको जोड़ देंगे। देखो ये पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा बन रहा है ना, चाहे नंबरिंग कर लो, एक दो तीन चार, बोलो चार बन रहा है ना, तो किसी को कोई भी नंबर दे सकते हो, एक दो तीन चार, चारों को जोड़ देंगे तो एक बड़ा वाले का क्षेत्रफल आ जाएगा। तो लिख लीजिए area of A E F, A E F मैंने सबसे ऊपर वाला लिख दिया, plus area of B D F, B D F और प्लस, ध्यान देना लिखते चलना, plus D E F, D E F दूसरा नंबर है ये, डी ई एफ और प्लस अगला डी सी ई, क्या D C E, D C E तीसरा नंबर है। ये देखो चारों हो गए, हो गए ना बेटा। अब यहाँ पे ध्यान देना, तुम ध्यान देना, ए ई एफ को हम लिख सकते हैं डी ई एफ, हाँ, और ऐसा क्यों लिख सकते हैं? आप कहोगे ए ई एफ को आप डी ई एफ क्यों लिख सकते हो बेटा? इक्वेशन नंबर दो सेकंड से या बी से। देखो बी वाले में क्या था, A E F D E F के बराबर था ना, तो हमने ए ई एफ की जगह पे डी ई एफ रख दिया, ठीक, ओके, प्लस बी डी एफ, देखो ध्यान देना, बी डी एफ यहाँ कहीं कुछ है, ए वाले में देखो, बी वाले में देखो, सी वाले में देखो, है ना, ये भी डी ई एफ के बराबर है, तो हम इसकी जगह पे लिख देंगे डी ई एफ, क्योंकि हमें इसी रूप में सिद्ध करना है, इसलिए हम हर जगह वही बनाएंगे। ये पहले से डी ई एफ है, इसको एफ ए लिख देंगे। डी सी ई, देखो पहले ए वाले से, इक्वेशन नंबर ए से, इसको भी हम लिख सकते हैं डी ई एफ। भैया इस तरह से अगर आप ध्यान दीजिए तो हर जगह सिर्फ डी ई एफ आपको दिख रहा है, दिख रहा है ना, दिख रहा ना बाबुआ, हाँ, तो हम इसे लिख सकते हैं triangle A B C equal, ये सब जुड़ जाएगा तो चार हो जाएगा डी ई एफ, बोलो हो जाएगा ना, इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं। ये लिखा है ए बी सी, ठीक है, area of A B C चार डी ई एफ। देखो बेटा इनको उधर लेकर के हल कर लो, इनको इधर लेकर के हल कर लो, जो सिद्ध करना था वो आपका आ चुका है। आ चुका है कि नहीं? क्या लाना था? डी ई एफ निकालना था ना। लिखिए area of D E F equal एक बटा चार ए बी सी, यही तो सिद्ध करना था ना भाई। चाहे तो मैंने एरिया ऑफ लिख दिया है, वैसे भी लिख दो, मतलब तो वही हुआ ना। आप यहाँ लिख दो प्रूव्ड, क्या लिखोगे? प्रूव्ड, अतः सिद्ध हुआ, इति सिद्धम। समझ में आया? कोई दिक्कत है तो बता दीजिए, बिल्कुल निसंकोच आप कमेंट करिए, लेकिन कोशिश करते रहिए बेटा, बिल्कुल कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, कोशिश करते रहिए। आगे बढ़ें, चलिए जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, आपका ये भी पार्ट हो चुका है, डन। अगला आगे बढ़ते हैं, बहुत जल्दी करिए फटाफट, नेक्स्ट पार्ट जल्दी आ रहा है। अगला देखिए, इसका अगला पार्ट भी स्क्रीन पे आ चुका है, तुरंत फटाफट देख लीजिए क्या कहता है। देखो बेटा बहुत आसान है, इसमें तीन पार्ट था, लास्ट पार्ट है ये। कह रहा है कि area of B D E F, यानी बी डी ई एफ, यानी ये जो समांतर चतुर्भुज है आपका, इसमें नंबरिंग मैंने किया था, इसका काम नहीं है, मिटा देता हूं। यानी कहने का इनका ये मतलब है बी डी ई एफ, यानी एक प्रकार से बोलें तो ट्रायंगल एक और दो, जहां मैंने एक और दो लिखा है, इन दोनों एरिया को मिला करके, मैंने नंबर लिखा ना एक और दो, इन दोनों एरिया को मिला करके जो एक समांतर चतुर्भुज बन रहा है उसका जो एरिया है, कह रहा कि एक बटा दो ए बी सी के बराबर होगा, यानी पूरे बड़े वाले त्रिभुज के क्षेत्रफल के आधा के बराबर होगा एक और दो, इन दोनों त्रिभुजों का जो एरिया है वो मिला करके। चलिए सिद्ध करते हैं, आइए देखते हैं। लिखिए बी डी ई एफ, देखो बेटा ध्यान से लिखो, बी डी ई एफ, इसमें क्या है, इसको हम लिख सकते हैं बी डी ई एफ, ये दो पार्ट में बटा है। लिखो त्रिभुज डी ई एफ, लिखो लिखो डी ई एफ धन, ध्यान देना ध्यान देना मैं क्या बोल रहा हूं, डी ई एफ, ये मैंने डी लिखा है, ठीक है, डी फॉर डॉग, यानी डी ई एफ और ये बी डी एफ, इन दोनों को जोड़ के बनाया जा सकता है। लिखो बी डी एफ, ये बराबर है, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं। हम यहां पर ऐसा कर सकते हैं, ट्रायंगल डी ई एफ धन, इसको भी हम डी ई एफ लिख सकते हैं। तुम कहोगे इसको क्या डी ई एफ लिख सकते हो? लिख सकते हैं बेटा, लिख सकते हैं, क्योंकि अभी पीछे एक समीकरण बना था, अगर आपने देखा होगा पहले पार्ट जब हम कर रहे थे दूसरे पार्ट में क्या बना था कि डी ई एफ वो बी डी एफ के बराबर है, है ना बराबर, यानी डी ई एफ जो है वो बी डी एफ के बराबर है। यहाँ पे जो भी रूल लगा था पीछे देखे थे ना, तो उसके अकॉर्डिंग हम इसको ऐसा कर सकते हैं, यानी इसको हम फाइनल में ऐसा लिख सकते हैं two D E F, two D E F लिख सकते हैं ना, लिख सकते हैं ना, इसमें कोई दिक्कत नहीं ना। इसे ऐसे भी लिख सकते हो या फिर इसमें बीच में त्रिभुज का चिन्ह भी लगा लो, हाँ त्रिभुज का चिन्ह भी लगा लो, तब भी कोई गड़बड़ नहीं है, ठीक है, डन। अब देखो बेटा, आप धीरे धीरे से समझो, जो डी ई एफ है यानी एरिया ऑफ डी ई एफ, इसको अगर अभी आपने पढ़ा होगा, अभी अभी जस्ट कुछ चंद मिनटों पहले हमने क्या सिद्ध किया था, एक बटा चार एरिया ऑफ ए बी सी सिद्ध किया था ना। तो देखो बाबू इसको हम लिख सकते हैं टू, इसको ऐसे रहने दो, इसको लिख सकते हैं एक बटा चार और area of A B C, A B C, इसको अभी अभी सिद्ध किया था ना। अरे भाई पहला इसका जो फर्स्ट वाला पार्ट सिद्ध करना था, स्क्रीन पे देखो, स्क्रीन पे देखो क्या था पहला पार्ट इस क्वेश्चन, सॉरी दूसरा पार्ट इस क्वेश्चन का सेकंड पार्ट यही तो था, D E F equal one upon four A B C सिद्ध करना था, अभी मैंने सिद्ध किया था। तो क्या किया मैंने, डी ई एफ की जगह पे इतना रख दिया। बहुत अच्छा, दो से इसको काट दो, दो बचा, इसको उतार लो, B D E F equal half triangle of A B C, यही तो सिद्ध करना था मुझे लग रहा है, हाँ यही तो सिद्ध करना था ना बेटा। इस तरह से आपका क्वेश्चन नंबर फाइव कंप्लीट हुआ, ठीक है, डन। कोई इसमें अगर डाउट तो बता दो, एनी डाउट नहीं ना। इस तरह से आपका पांचवा क्वेश्चन पूरा कंप्लीट हुआ। ये था आपका एक्सरसाइज 9.3, परिंदों को मन प्रश्नावली 9.3 क्वेश्चन नंबर 6। क्वेश्चन थोड़ा सा हार्ड लेवल का नहीं बोले, मीडियम लेवल का है, लेकिन आप बहुत आसान नहीं है। पीछे देखिए क्या लिखा है, कह रहा है कि चतुर्भुज ABCD विकर्ण AC और BD परस्पर बिंदु O पर इस प्रकार प्रतिच्छेद करते हैं। यानी कहने का मतलब आप समझिए, चतुर्भुज का मतलब क्वाड्रेटरल, विकर्ण का मतलब डायगोनल, ठीक है। आइए मैं आपको दिखाऊं, हाँ पढ़ लीजिए। इस प्रकार प्रतिच्छेदित करते हैं कि OB जो है वो OD के बराबर है। यदि AB CD के बराबर है तो दर्शाइए यानी सिद्ध कीजिए कि area of DOC equal area of AOB, ऐसा दिया गया है, ये हमें सिद्ध करना है, ठीक है। अगर आप लोग कहो तो मैं इसे इंग्लिश में भी पढ़ के सुना देता हूं, लेकिन कोई मतलब निकलने वाला नहीं है। क्वेश्चन आप देख रहे हो, हल करें इसको, स्क्रीन से इसको हटा देते हैं। अब ये हमारा रियल वाला फिगर आया, इसमें कह रहा था कि इसके जो दोनों विकर्ण है वो एक दूसरे को प्रतिच्छेदित करते हैं। तो देखो बाबू, ये हम इनके विकर्ण खींच दे रहे हैं और ये एक दूसरे को प्रतिच्छेदित करते हैं, जहां पर उनका नाम है ओ। क्या नाम है? ओ, ठीक है। अब आगे समझना, इसमें आगे और भी कुछ कह रहा था करने को, क्या जरा पढ़िए क्वेश्चन। नहीं, सिर्फ इतना ही दिया था, लेकिन इसमें एक और भी चीज कह रहा है कि ओ बी ओ डी के बराबर है। बेटा ओ और बी जो है ये ओ डी के बराबर है, भाई सीधी सी बात है, सिंपल सा है, वो तो होगा ही। ओ बी जो है वो ओ डी के बराबर होगा, इसमें कोई दो राय नहीं है, क्योंकि जो ओ बी है ओ डी के बराबर है, क्योंकि ये पूरा पूरा इसको प्रतिच्छेद कर रहा है, आधा आधा बांट रहा है, तो आधा आधा दोनों तरफ अपने साइड बराबर होगा, ठीक है। इसमें लिखिए दिया है, क्या क्या दिया है लिख लीजिए सभी, गिवन हिंदी में लिख लीजिए, दिया है, क्या क्या दिया है लिखिए, चतुर्भुज ए बी सी डी तथा चतुर्भुज ए बी सी डी तथा तथा नहीं, जिसमें एक चतुर्भुज दिया है ए बी सी डी, लिखो भाई लिखो, जिसमें ए बी जिसमें ओ बी ओ डी के बराबर है, लिख लिया, जिसमें ओ बी बराबर ओ डी, और आगे लिखो ए बी बराबर सी डी, ए बी बराबर सी डी, ये इतना इसमें दिया है, ठीक है। इसमें थोड़ी हमें रचना करना पड़ेगा, कंस्ट्रक्शन करना पड़ेगा बेटा। हाँ, कंस्ट्रक्शन हिंदी वाले लिख लीजिए रचना। रचना क्या करेंगे, लिखो रेखा एसी के लंबवत डी एन व बी एम खींचा। रेखा रेखा एसी ए सी के लंबवत कौन कौन सा खींचेंगे, बी एम व डी एन खींचेंगे। बी एम यानी ये, ठीक है, बी एम व डी एन यानी ये, ये हमें इसमें कंस्ट्रक्शन करना है क्योंकि ये जरूरी है, अभी आगे देखो पता चलेगा। रचना में लिख लो, रेखा एसी के लंबवत डी एन व बी एम खींचा। आप ध्यान दीजिए, इसको रचना मैंने लिख लिया जो भी लिखना था। देखिए कुछ बच्चे नाम के चक्कर में पड़े हैं बेटा, परेशान ना रहो, उनके नाम मैं बोल देता हूँ अभी अभी जो जुड़े हैं। शिवम विश्वकर्मा और हरमंस दालिया, रवि प्रकाश सिंह, श्रेयांश गोस्वामी, पंकज, शुभम यादव, अशोक मीना और सरवन, नीरज, कालुआ यादव, आशीष और रवि कुमार, प्रीतम कुमार, नीरज झा, प्रियंका सिंह, बहुत से बच्चे जुड़े हैं बेटा। देखो सबका नाम यहाँ पर लेना संभव नहीं है, रोज क्लास में जुड़ोगे तो हम नाम बोलेंगे, ठीक है। आगे चलो पढ़ते हैं। ये रचना करना था, मैंने कर दिया। अब आगे देखिए, त्रिभुज बी ओ एम, त्रिभुज कौन कौन, बी ओ एम, यानी जो ये छोटा सा त्रिभुज बना है, यहाँ पे लिखो, यहाँ पे लिखो त्रिभुज बी ओ एम और त्रिभुज कौन सा, डी ओ एन में, ठीक है, जो नया नया बना अभी डी ओ एन, यानी इस छोटे वाले त्रिभुज में जिसमें मैंने वन लिख दिया और इसमें टू, इन दोनों त्रिभुज में हमें क्या करना है, कुछ चीजें निकालनी है। जहां जहां मैंने वन टू लिखा वही दो त्रिभुज हैं। क्या क्या लिखना भैया, जो जो दिया लिखो। लिखो D O N, angle D O N, यानी बेटा जो एंगल ओ है ये दोनों एंगल आपस में बराबर होंगे, एंगल बी ओ एम, हम्म, ये दोनों बराबर हैं, क्यों, वर्टिकली अपोजिट। लिख लो ब्रैकेट में शीर्षाभिमुख कोण, क्या है, शीर्षाभिमुख कोण, या इंग्लिश में लिख लीजिए वर्टिकली अपोजिट है। क्यों इक्वल है बेटा, वर्टिकली अपोजिट है, ठीक है। हिंदी बड़ी कठिन है, अभिमुख कोण, इसलिए लिख दे रहा हूं हिंदी में।
इंग्लिश वाले लिख लेंगे वर्टिकली अपोजिट, इसलिए ये इक्वल है। ठीक है बेटा, इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं। एंगल एन लिखो, angle N equal angle M. ये एन और एम बराबर क्यों है भैया? लिखो ईच 90 डिग्री, ईच 90 डिग्री लिख लियो, प्रत्येक समकोण है, यानी क्या है 90 अंश के हैं। एन और एम दोनों क्या है भाई? ये दोनों क्या है 90 90 अंश के हैं। डन, आगे बढ़े। इसमें और भी कुछ है, वो क्या है लिखो, डी ओ बराबर बी ओ, डी ओ बराबर बी ओ क्यों है बेटा ये? गिवन, ये दिया है, हिंदी में लिख लीजिए दिया है, मुंह से भी बोल रहा हूं ना, सुनते जाओ, कोई दिक्कत नहीं ना, चलो इतना ठीक है। अब आगे समझते चलिए, जो एंगल डी ओ एन है और B O M, D O N और बी ओ एम, ये दोनों सर्वांगसम हो गए। कैसे? ए ए एस से। लिखो नीचे, यहाँ पे लिखो इसलिए, इसलिए त्रिभुज D O N, D O N ये दोनों क्या है? सर्वांगसम है। कौन कौन? बी ओ एम। ओके, कैसे? बाई, भाई देखो एंगल एंगल साइड प्रॉपर्टी से ए ए एस, ठीक है, कोण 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 भुजा प्रॉपर्टी से, ठीक है, ये दोनों क्या हो गए? सर्वांगसम हो गए। अब आगे देखते जाओ, आगे देखते जाओ, अगर ये दोनों सर्वांगसम हो गए बेटा, ये दोनों सर्वांगसम हो गए, तो इसमें से अभी और एक चिंगारी निकलेगी। वो चिंगारी कौन सी निकलेगी पता है तुम्हें? लिखो डी सी एन, यहाँ पे लिखो, इधर साइड में आ जाओ, समझते जाओ, यहाँ पे अब आ जाओ, यहाँ पे, यहाँ होने के बाद में यहाँ आ जाओ, लिखो त्रिभुज डी सी एन, समझना फिर से, डी सी एन, अगर ये दोनों त्रिभुज बेटा जो ने वन लिखा था मैंने, ये वन और टू, अगर ये दोनों सर्वांगसम है आपस में, हम्म, अगर ये सर्वांगसम है तो क्या होगा समझना, यहाँ पे अब इनको मिटा देता हूं, लिखो फटाफट, लिखो लिखो लिखो, डी सी एन ये बराबर होगा बेटा किसके? डी सी एन किसके बराबर होगा भाई? लिखो लिखो फटाफट, लिखो लिखो लिखो, एक मिनट रुको बताता हूं, लेकिन ऐसे आपका थोड़ा लंबा हो जाएगा मुझे ऐसा लग रहा है, आप एक थोड़ा अलग तरीका करिए इसमें। एक मिनट एक मिनट, थोड़ा बैक चलिए, थोड़ा सा फ्लैश बैक में आइए। ये इतना हो गया ना बेटा। देखो अगर कोई भी दो त्रिभुज आपस में सर्वांगसम है, सर्वांगसम को इंग्लिश में क्या बोलते हैं भाई जानते हो? अरे समरूप को सिमिलरिटी बोलते हैं ना, सर्वांगसम को कंग्रुएंट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? कंग्रुएंट। अगर दो ट्राइंगल आपस में कंग्रुएंट हैं तो उनके एरिया भी आपस में बराबर होते हैं। तो आप लिखो, यहाँ पे लिखो एरिया ऑफ D O N equal area of B O M. दोनों के एरिया भी आपस में क्या होंगे बेटा, बराबर होंगे। ब्रैकेट में लिख लो क्योंकि सर्वांगसम है। क्या है? क्योंकि सर्वांगसम है, सर्वांगसम है मतलब कॉन्ग्रुएंट है। ये हो सकता है ऐसा, अगर दोनों त्रिभुज आपस में सर्वांगसम है तो इनके एरिया भी आपस में क्या होगी, इक्वल होगी। अब नीचे लिखिए, इसलिए डी सी एन बराबर बी ए एम, इसलिए डी, अभी अभी जो मैंने लिखा था डी सी एन इक्वल भाई डी सी एन उधर वाले जो इसके एक प्रकार से समकक्ष दिया उसके बराबर होगा, यानी बी ए एम के। कौन कौन? बी ए एम। जैसे इधर बी ए एम है वैसे इधर ये डी सी एन है भाई, इधर जैसे ऐसे ये भी है, तो लिखो बी ए एम, ये इसका क्या होगा, बराबर होगा। लिख लो फटाफट इतना। और एंगल एन एंगल एम के बराबर होगा, इसमें भी ये शामिल है, इसमें भी ये छूट नहीं सकता है। डी सी एन इसमें भी एन शामिल है और बी ए एम इसमें भी एम शामिल है, तो आप लिखोगे angle N equal angle M, ये हो सकता है। ब्रैकेट में लिखो प्रत्येक 90 अंश का है, ईच 90 डिग्री लिख लीजिए, प्रत्येक समकोण है या प्रत्येक 90 अंश का है, या फिर इंग्लिश में लिख लो ईच 90 डिग्री। ये दो चीजें मिल गई। आगे देखते जाओ। अभी सी डी ए बी के बराबर होगा, कौन? सी डी ए बी ये बराबर होगा। ये दोनों काहे को बराबर होगा भाई, ऐसी कौन सी मुसीबत है? लिखो मैं बताता हूं। सी डी ए बी के बराबर होगा, लिखो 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 फटाफट लिखो, C D equal A B. जल्दी करो जल्दी करो, अभी मैं सब कारण लिखवाता चल रहा हूं। आगे बढ़े, इसमें कोई दिक्कत, किसी को कोई डाउट नहीं ना? देखो बेटा सी डी ए बी के बराबर होगा, बराबर क्यों होगा? क्योंकि दिया है। दिया कैसे है? अगर आप ए बी सी डी को एक समांतर चतुर्भुज मान रहे हो तब भी समांतर चतुर्भुज की जो भुजाएं होती हैं, आमने सामने की भुजाएं क्या होती हैं, आपस में बराबर और समांतर होती हैं ना। तो एक तो ये तरीका हो सकता है, ये रीजन हो सकता है कि सी डी ए बी के बराबर है। दूसरा रीजन ये भी हो सकता है कि जो बीच में ये हमने डी और एन का जो कंस्ट्रक्शन किया था, ये एक समकोण त्रिभुज बना रहा है ना, इस पे एन पर बना रहा है ना, तो इसके आधार पर अगर ये लंब है, ये आधार है, तो ये क्या है, कर्ण है, हाइपोटेनियस है। वैसे इसमें भी क्या है, ए बी हाइपोटेनियस है, और अगर दोनों त्रिभुज आपस में सर्वांगसम है तो इनकी भुजाएं भी क्या होंगी, आपस में बराबर होंगी। सिंपल सी बात है, हाइपोटेनियस इसके हाइपोटेनियस यानी कर्ण के बराबर होगी, तो ये दो कारणों से ये बराबर हो सकती है। ठीक है, इतना दिक्कत नहीं कोई। अब देखिए डी एन जो है वो बी एम के बराबर होगा, डी एन ये बराबर होगा बी एम के, यानी इसमें का जो डी एन है वो इसमें के बी एम के बराबर होगा। क्यों बराबर होगा? क्योंकि अभी अभी हमने इनको क्या किया है, सर्वांगसम सिद्ध किया है। लिखिए, चूंकि डी ओ एन सर्वांगसम है, लिख लिए, आगे बढ़ें, चलिए। तो बेटा इस तरह से डी एन जो है वो बी एम के बराबर हो जाएगा। बराबर क्यों हो जाएगा? क्योंकि दोनों क्या है, कॉन्ग्रुएंस है आपस में, सर्वांगसम है। तो सीपीसीटी से, ये सीपीसीटी का मतलब congruent part of corresponding, sorry corresponding part of congruent triangle. CPCT का ये मतलब होता है corresponding part of congruent triangle, जो आपने पढ़ा था कॉन्सेप्ट, उसके अनुसार डी एन बी एम के बराबर होगा। यानी जो दो सर्वांगसम त्रिभुजें आपस में, उनकी जो संगत भुजाएं होती हैं वो हमेशा बराबर होती हैं, याद रखना। सर्वांगसम त्रिभुज की संगत भुजाएं आपस में बराबर होती हैं। और अगर ये त्रिभुज, ये जहां मैं हाथ रख रहा हूं, ये दोनों अगर आपस में, ये दोनों क्या है बेटा, सर्वांगसम है, तो इनकी जो संगत भुजाएं हैं, मतलब उसकी साइड की या एक प्रकार से बात करें उसके लेवल की भुजाएं आपस में क्या होंगी, बराबर होंगी। करस्पॉन्डिंग संगत का मतलब ऐसे समझ लो, जैसे भारत देश के जो प्रधानमंत्री जी हैं और अगर बात करें श्रीलंका जी के देश के प्रधानमंत्री जी के क्या हैं, बराबर। मतलब बराबर का मतलब ये समकक्ष, यानी उनका लेवल बराबर है, वो भी अपने देश के प्रधानमंत्री हैं, वो भी अपने देश के प्रधानमंत्री हैं, समझ रहे हो ना। अब पता नहीं श्रीलंका में प्रधानमंत्री होते हैं कि नहीं होते हैं, ये जनरल नॉलेज का विषय है, इसके बारे में हम बात नहीं कर रहे हैं, लेकिन हाँ मैंने आपको कॉन्सेप्ट सिखाया, ठीक है। जैसे मास्टर आपके स्कूल के और हमारे स्कूल के दोनों क्या है, बराबर है, क्योंकि दोनों क्या है, मास्टर है, तो बस वैसे ही, ठीक है। अब ये कहो मास्टर जी मैडम के बराबर है तो नहीं, ये गड़बड़ अलग है। फिर इतना हो गया, इतना लिखिए, फिर आगे बढ़ते हैं। जल्दी करिए, मिटा के आगे बढ़ेंगे, बहुत जल्दी करें। अब देखिए ऊपर लिखेंगे, ध्यान देना। अब बेटा अगर ये तीन चीजें हमें मिल गई, ये तीन चीजें हमें क्या हो गई, मिल गई, दो भुजाएं मिल गई, एक कोण बराबर मिल गया ना, तो हम कह सकते हैं कोण नहीं, एक कर्ण बराबर है इसमें, कोण नहीं, एक कर्ण बराबर है। हाँ क्यों, कोण भी तो बराबर है, हाँ ठीक है, एक कोण भी बराबर है, एक कर्ण भी बराबर है। कर्ण मतलब कौन, अभी जो मैंने बताया था ना, सी डी और ए बी, ठीक है। तो लिखिए, अब ये दोनों त्रिभुज क्या है, कॉन्ग्रुएंस हो गए। इफ लिए, यहां पर आके लिखिए, इफ लिए ट्राइंगल कौन कौन, ये जो अभी अभी यहां पर आप देख रहे हो, लिखो फटाफट, लिखो लिखो लिखो, क्या आगे जल्दी लिखो, डी सी एन कॉन्ग्रुएंट हो गया बी ए एम के, डी सी एन ये कॉन्ग्रुएंट हो गया किसके, बी, लिखो पहले, लिखो लिखो, डी सी एन ये कॉन्ग्रुएंट हो गया किसके, बी ए एम के। कौन कौन, आइए यहां देखिए, बी ए एम, यानी इधर का ये त्रिभुज अगर हम बात करें, इसमें ए लिख दें, इसमें बी लिख दें, तो ये त्रिभुज ए और बी दोनों क्या हो गए आपस में, कॉन्ग्रुएंट हो गए। लेकिन इधर भी बी है, इधर भी बी है, आप कंफ्यूज करोगे, ठीक है, समझ गए ना क्यों हो गया ये, लिखिए बाई आर एच एस, अब आर एच एस आप लोग जानते हो ना, ये सब पढ़े होगे। देखो ये जो लोगों ने कंसेप्ट नहीं पढ़ा उन्हें समझ में नहीं आएगा, इसलिए आपको परमीय आनी चाहिए। इसके पहले जो परमीय सिखाई गई हैं कक्षा सात में, कक्षा आठ में जो Math आप पढ़े हो आपको आनी चाहिए। नहीं आती हैं तो आप उसे फिर पढ़ लीजिए, बेसिक सीख लीजिए। चलिए इतना हो गया, आगे बढ़ें। अब यहाँ पे क्या करोगे इसके बाद में, यहाँ पे लिखो इसलिए एरिया ऑफ, लिखो area of triangle D C N equal B A M, D C N equal area of B A M. ये हो गया आपका equation number second. Equation number first अभी आपका बना था कहाँ, जब हम डी ओ एन को बी ओ एम के बराबर करे थे, वो इक्वेशन नंबर फर्स्ट था, आप लोग लिख लीजिए। ठीक है बेटा, हाँ कोई दिक्कत नहीं ना किसी को? आगे चलें, सब कुछ चल रहा ना सही, मस्त है। चलो कभी कभी थोड़ा बहुत अटक रहा होगा। हाँ कमेंट सबका दिख रहा है बेटा, कमेंट सबका दिख रहा है, नाम बोलूंगा फटाफट, अभी टेंशन मत लो। चलो आगे बढ़ो, आगे बढ़ो, आगे बढ़ो। ब्रैकेट में लिख लो चाहे तो, क्योंकि सर्वांगसम त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर होता है, इसमें लिख लो क्योंकि सर्वांगसम त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर होता है, क्योंकि सर्वांगसम त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर होता है, इसलिए दोनों क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं ना। अब नीचे लिखो समीकरण एक व समीकरण दो से, इक्वेशन नंबर फर्स्ट और सेकंड से। इक्वेशन नंबर सेकंड ये है, कुछ लोग कंफ्यूज होंगे कि इक्वेशन नंबर फर्स्ट कहाँ गया, एक मिनट रुको मैं बताता हूँ। इक्वेशन नंबर फर्स्ट लिखो, डी ओ एन बराबर बी ओ एम था, यहाँ साइड में लिखवा दे रहा हूँ, इसको इसमें नहीं लिखना, समझने के लिए लिखवा दे रहा हूँ। दिख रहा ना बेटा ऊपर लिखो area of D O N, area of D O N equal area of B O M. ये फर्स्ट नंबर इक्वेशन था, अभी आप लिखे थे, अगर नहीं लिखे हो तो उसमें इक्वेशन नंबर फर्स्ट डाल दीजिए। ठीक है, ये पहला इक्वेशन था। तो बेटा नीचे लिखो इक्वेशन नंबर फर्स्ट और सेकंड से। देखिए कुछ बच्चे बहुत परेशान है कमेंट के चक्कर में, भाई क्या चाहते हो यार, हाँ पढ़ाई कर लो बबुआ, हाँ पढ़ाई कर लो। श्रेया दक्षवानी और कौन है, टी एम खान, हरमंस, शिवम विश्वकर्मा, आयुष यादव, बेटा पढ़ाई कर लो, पंकज, नरेंद्र सिंह तोमर, आ, क्या नाम है इनका, अशोक मीना। कमेंट आ रहा, पढ़ लो बेटा, पढ़ लो। लिखो equation number first and second को जोड़ने पर, equation number first plus equation number second, दोनों को जोड़ दीजिए, फटाफट जोड़िए। लिखो बेटा D O N plus D C N, ठीक है, D O N D C N. अब कहोगे ये काहे जुड़ रहा है भाई, सीधी सी बात है, डी ओ एन इसका दाहिना बायां पक्ष है और इसका बायां पक्ष डी सी एन है, तो डी ओ एन पहले समीकरण से लिया और डी सी एन दूसरे समीकरण से लिया, ये बायां पक्ष था, दोनों का जोड़ दिया। अब इसका दाहिना पक्ष है बी ओ एम, इसका बाएं कहाँ गए बे निकल, ये हाँ क्या है बी ए एम, दोनों जोड़ दिया, बस हो गया, यही तो जोड़ना था, लेकिन ये आंसर नहीं लाना था। फिर क्या करोगे, आओ डी ओ एन, डी इधर है ओ एन, और कौन जुड़ा है D C N, D C N, यानी अगर हम भैया इनको जोड़ेंगे बेटा और इनको जोड़ेंगे तो एक बड़का त्रिभुज बन रहा है कि नहीं, बन रहा है कि नहीं, डी ओ एन और D C N, D C N इनको जोड़ेंगे तो बड़का वाला बन रही ना है, डी ओ सी बन रहा है ना कुछ की, हाँ तो लिखो area of D O C equal इसी तरह से एरिया ऑफ ए ओ बी हो जाएगा। हाँ भाई B O M B A M, B O M और बी ए एम इनको जोड़ेंगे तो ये बी ए ओ या फिर ओ बी ए बन जाएगा ना, बन जाएगा, या ए ओ बी बन जाएगा। ठीक है, हो गया। ये आपका इक्वेशन इतना प्रूव करना था ना, इसमें कितने पार्ट थे, पहला पार्ट हो गया अभी तक, इसमें तीन पार्ट है, बहुत लंबा यार। चलो ठीक है, फटाफट कर लो, लिख लीजिए, स्क्रीनशॉट लीजिए, आपका पहला पार्ट हो गया इसमें का। बहुत जल्दी करिए, बहुत आसान नहीं है, बहुत लंबा है ये थोड़ा सा। चलो अगला सेकंड पार्ट बहुत ही आसान है बेटा, देखो बहुत ही सिंपल सा है। कह रहा है कि एरिया ऑफ डीसीबी बराबर एरिया ऑफ एसीबी, इतना हमें प्रूव करना है। ठीक है, बहुत ही आसान है, अब वेरी सिंपल सा है, आप इसे थोड़ा समझने की कोशिश करना, कमेंट के चक्कर में ना पड़ो बेटा, समझो। आओ देखो, लिखिए समीकरण एक से, समीकरण एक से, अभी समीकरण एक में क्या आया था, अभी अभी मैंने लिखा था, आप लोगों ने देखा भी था, सब लोगों ने। लिखो समीकरण एक में मिला था बेटा area of D O C A O B के बराबर था ना, था कि नहीं, डी ओ सी ये बराबर था ए ओ बी, इसके बराबर था ना। लिखो समीकरण एक में दोनों तरफ बी ओ सी जोड़ने पर, समीकरण एक में दोनों तरफ एरिया ऑफ BOC जोड़ने पर, देखिए दोनों तरफ हम कुछ भी जोड़ और घटा सकते हैं, लेकिन सिर्फ एक तरफ नहीं करेंगे, बस जो भी करेंगे दोनों तरफ। तो चलो कर लेते हैं बेटा। ये हो जाएगा DOC धन BOC, लिखो एरिया ऑफ DOC धन एरिया ऑफ BOC equal, समीकरण एक में AOB भी था और इधर क्या जोड़ेंगे BOC, दोनों तरफ जोड़ना था। देखो भाई DOC, थोड़ा ध्यान से देखना इस फिगर में, DOC बेटा अगर इसमें हम BOC जोड़ दें, क्या जोड़ दें BOC, BOC, तो ये पूरा पूरा बन जाएगा। बोलो बन जाएगा कि नहीं? ये जहां मैं हाथ रख रहा हूं ये पूरा पूरा बन जाएगा, बन जाएगा ना। तो आप नीचे लिखोगे DCB, लिखोगे एरिया ऑफ DCB equal, उसी तरह से उधर साइड में अगर आप जोड़ोगे AOB में, AOB में BOC जोड़ोगे तो बेटा क्या होगा, ये नीचे वाला पूरा पूरा बन जाएगा ACB। ठीक है, देखो ACB, ये आपका इक्वेशन नंबर, सॉरी दूसरा वाला हो गया प्रूव्ड, यही तो लाना था ना सेकंड, लिखो प्रूव्ड, सिद्ध हो गया, सेकंड पार्ट हो गया। जल्दी करिए, आगे बढ़िए, नेक्स्ट थर्ड पार्ट, बहुत जल्दी करिए, आपका ये छठा का सेकंड पार्ट डन। इसका अगला पार्ट देख लीजिए बेटा क्या कहता है, बड़ा इंटरेस्टेड है। थर्ड पार्ट कह रहा है, स्क्रीन पे आप क्वेश्चन देखिए, कह रहा है कि DA वो CB के बराबर है। ये हमें प्रूव करना है कि जो DA है वो CB के बराबर है या फिर ABCD एक समांतर चतुर्भुज है, पैरेललोग्राम है, ये सिद्ध करना है। यानी जो DA है वो CB के बराबर है, यानी ये DA या AD BC या CB के क्या है बराबर है, या फिर ABCD समांतर चतुर्भुज है, दोनों का मतलब एक है हुआ। ठीक है, लिखिए त्रिभुज DCB और यहाँ पे लिखिए त्रिभुज DCB और, और क्या है भैया DCB और ACB दोनों, त्रिभुज ACB, हम किसकी किसकी बात कर रहे हैं, DCB और ACB, यानी अगर हम देखें तो DCB का मतलब ये जहां जहां हम वन लिखे हैं वो क्या है, DCB है, और ACB का मतलब ये जहां जहां हम टू लिख रहे हैं वो क्या है, ACB है। आप कहोगे एक में तो एक और दो दोनों लिखे हो, हाँ, तो ये जो है वो वन और टू दोनों में कॉमन आ रहा है, दोनों में कॉमन आ रहा है। ठीक है, ये दोनों क्या है लिखिए, दोनों समान आधार BC और समान आधार BC और समान समांतर भुजाओं के बीच बने हैं कि नहीं बने हैं ना? बस आप इतना इतना लिख लो सीधा सीधा, दोनों समान आधार, समान आधार बीसी पर बने हैं, ठीक है, बने हैं, अतः ये दोनों, अतः ये दोनों समान समांतर रेखा के बीच बने होंगे, ठीक है, और इनका क्षेत्रफल भी क्या होगा, आपस में बराबर होगा। आप थोड़ा कम समझ पा रहे थे बोलकर, इसलिए मैंने लिख दिया, ठीक है। अब पढ़ लीजिए, किसी को कंफ्यूज नहीं होना चाहिए। बेटा जो डी सी बी है वो ए सी बी, ये दोनों जो हैं वो समान आधार बी सी पर बने हैं तथा इनका क्षेत्रफल भी एक समान है, इसलिए ये दोनों समान समांतर रेखा के बीच भी बने होंगे। और अगर ऐसी कंडीशन होगी तो सिंपल सी बात है, हम कह सकते हैं कि ए डी क्या, ए डी पैरेलल होगा किसके, बी सी के, यानी जो ए डी है बेटा, ए डी पैरेलल होगा बी सी के, तो हम नीचे कह सकते हैं इसलिए ए बी सी डी ये क्या होगा, इज अ पैरेललोग्राम। हिंदी में लिख दें, एक समांतर चतुर्भुज होगा, ठीक है। सिद्धम लिख दो, इति सिद्धम, अतः सिद्ध हुआ। इस तरह से आपका क्वेश्चन नंबर जो छठवां था वो द एंड हुआ, इसके सारे पार्ट खत्म हो चुके हैं। इसमें 16 क्वेश्चन है और भी क्वेश्चन हम करवाएंगे। और क्वेश्चन नंबर आठवां है, बहुत ही ध्यान से देखिएगा, बहुत आसान प्रश्न है। इसके बाद और भी बहुत सारे क्वेश्चन हम देखेंगे, इसलिए क्लास को पूरा एंड तक देखना। 9.3 में टोटल 16 क्वेश्चन है, 16 क्वेश्चन है। तो आज इस क्लास में हम आपको बचे हुए सारे क्वेश्चन करवाएंगे, आप पूरा क्लास देखना, ठीक है। क्वेश्चन स्क्रीन पर देखिए, नीचे दिख रहा है, पढ़िए। आप किताब लिए हैं तो किताब में पढ़ सकते हैं। कह रहा है कि एक्स वाई त्रिभुज ए बी सी की भुजा बी सी के समांतर एक रेखा है। एक्स वाई त्रिभुज ए बी सी के भुजा बी सी के समांतर एक रेखा है। यदि बी ई समांतर है यानी पैरेलल है ए सी के और सी एफ पैरेलल है ए बी के, हाँ समझ रहे हो, तो रेखा एक्स वाई से क्रमशः ई और एफ पर मिलती है। तो दर्शाइए कि एरिया ऑफ ए बी ई बराबर है area of E A C F के। इसमें कुछ समझ में नहीं आया, जब तक चित्र नहीं बनाएंगे तब तक कुछ समझ में नहीं आएगा। हम्म, शुरू से फिर से प्रश्न पढ़ेंगे। कह रहा है कि एक्स वाई त्रिभुज ए बी सी की भुजा बी सी के समांतर एक रेखा है। तो बेटा पहले त्रिभुज ए बी सी बनाएंगे, हाँ त्रिभुज ए बी सी बनाएंगे, फिर उसके समांतर रेखा खींचेंगे बी सी के समांतर एक, जिसका नाम होगा एक्स वाई, ठीक है। चलो बनाते हैं, पहले एक त्रिभुज बना लीजिए, बिना फिगर के कुछ नहीं होने वाला है। हाँ पहले एक त्रिभुज बनाइए यहाँ पर, यहाँ पर आ, ये क्या होगा, ध्यान देना बेटा, ये एक ट्रायंगल, हाँ ओके डन, इसका नाम है ए बी सी। कह रहा था कि एक्स वाई जो है वो क्या है बेटा, बी सी के समांतर एक रेखा है, तो चलो एक्स वाई हम एक रेखा खींच देते हैं बी सी के समांतर। समांतर का मतलब क्या है, ये बी सी है ना, रेखा ऐसे ही खींची जा सकती है, या तो नीचे खींची जाएगी या इधर खींची जाएगी। लेकिन इसमें जैसे जैसे आगे की कहानी बता रहा क्वेश्चन में, उसके अकॉर्डिंग तो रेखा हम इसके ऊपर ही खींचेंगे, हम्म, क्योंकि आगे देखो अगर क्वेश्चन में आप ध्यान दो तो कह रहा है कि बी ई ए सी के समांतर है। हाँ, जो बी ई बनेगी वो ए सी के समांतर है। तो भैया यहाँ पर अभी तो ई कहीं बनी है नहीं, तो आप एक काम करोगे, पहले आप इसमें एक रेखा खींचो, ये इसका नाम रखो एक्स वाई। फिगर जैसे जैसे कह रहा है ऐसे बना लोगे तभी समझ में आएगा, नहीं तो आप कंफ्यूजन में रहोगे। हम्म, ठीक है। कह रहा बी ई ए सी के समांतर है। क्वेश्चन फिर से दिखा रहा हूँ, देख लो बेटा, ये एक्स पॉइंट है और ये वाई है, ध्यान रखना। क्वेश्चन फिर से दिखा रहा हूँ, थोड़ा दिखा दो भाई। क्वेश्चन ऊपर साइड में देखिए, हमें दिख रहा होगा, आपको भी दिख रहा है ऊपर साइड में। देखो बेटा क्या कह रहा था आगे, शुरू से शुरू से एक बार पढ़ लीजिए। कह रहा है एक्स वाई त्रिभुज ए बी सी की भुजा बी सी के समांतर एक रेखा है। एक्स वाई जो है वो त्रिभुज ए बी सी की जो भुजा बी सी है ये इसके समांतर एक रेखा है, मैंने बना दिया। आगे क्या कह रहा है, कह रहा है यदि बी ई ए सी के समांतर है, बी ई देखो बी तो तुम्हें दिख रहा है लेकिन ई कहीं नहीं है इसमें, नहीं। कह रहा बी ई किसके समांतर है, ये बी ई कह रहा बेटा ये ए सी के समांतर है, ऐसे है। तो इसमें ए सी तो है लेकिन बी ई नहीं है, बी है, इसका मतलब हमें ई पॉइंट वाली रेखा बनानी पड़ेगी। हाँ, यानी इसके समांतर का मतलब ऐसे ऐसे कहीं जाएगी, तो इसे हम ऐसे खींच लेंगे। अब देखो यहाँ पर हम कुछ भी पॉइंट रख सकते हैं, इसके आगे भी कोई पॉइंट नहीं रखना है, यहाँ पर ई हो जाएगा, इनकी इच्छा पूरी हो गई। ए सी के समांतर हमने बी ई खींच दिया, ठीक है, डन। आगे कह रहा है, आगे पढ़ना, और सी एफ क्या बेटा, आगे कह रहा है सी एफ पैरेलल है किसके, ए बी के। क्वेश्चन में कह रहा है, ऊपर देखो दिख रहा है ना, सी एफ पैरेलल है ए बी के। भाई सी एफ, सी तो है लेकिन एफ तो कहीं नहीं है, ए बी के पैरेलल है, ए बी तो ये है, तो इसके पैरेलल के लिए इसका मतलब उधर साइड भी ऐसे रेखा एक खींची जाएगी, तो हम कह सकते हैं ये ऐसे, यहाँ पे क्या होगा, एफ होगा, नहीं दिख रहा होगा अभी मैं दिखा दूंगा, वैसे दिख रहा है ना, आप समझ में आया। यानी जो सी एफ है क्या बेटा, वो ए बी के पैरेलल है, ठीक है। अगर ये थोड़ा तुम्हें कम पैरेलल लग रही है तो इसे तुम थोड़ा और तिरछी कर सकते हो, हाँ समझ रहे हो ना, एकदम इसके समांतर ही जानी चाहिए। ये देखो थोड़ा सा समझने की कोशिश करो, भरपूर समझो भाई, हाँ ए बी के पैरेलल ही जानी चाहिए राजा ये।
बाहर चला गया क्या? नहीं ना, अभी दिखा दूंगा, टेंशन मत लेना, ठीक है। जैसे जैसे कह रहा वैसे वैसे बना लीजिए, थोड़ा टाइम ज़्यादा लग सकता है लेकिन समझना है आपको स्टेप बाय स्टेप, इसलिए मैं बताता हूँ। जो बच्चे कमेंट के पीछे पढ़ें परेशान ना रहें, मैं कमेंट देख रहा हूँ लेकिन हैरान ना रहें, पढ़ाने दें, ठीक है। इतना कह रहा था, इतना मैंने कर लिया, यानी हमारा चित्र लगभग पूरा बन गया है, लेकिन अभी कुछ इसमें बचा है, वो भी देखिए क्या कह रहे हैं। सी एफ ए बी रेखा एक्स वाई से क्रमशः ई और एफ पर मिलती है, ठीक है। आगे समझ रहे हो, सी एफ जो है ए बी के parallel, C F A B के पैरेलल इतनी हो गई। रेखा एक्स वाई से क्रमशः ई और एफ पर मिलती है, रेखा एक्स वाई से यानी इससे एक्स वाई से क्रमशः किस पे, ई और एफ पर मिलती है, ई और एफ पर तो मिल ही रही है, ठीक है। करा दर्शाइए कि ए बी ई जो है वो ए सी एफ के बराबर है, यानी ए बी और ई। फिर से समझना, ए बी ई यानी इसका जो एरिया है वो ए सी एफ के बराबर है। देखो बेटा यहाँ पे कोई त्रिभुज तो बन नहीं रहा बाबू, हम्म ए बी ई की बात बोल रहा है तो यहाँ पे एक ट्राइंगल बनेगा, एक त्रिभुज बनेगा, इसको हम ऐसे मिला लेंगे, हाँ ऐसे मिला लेंगे अपने आप, इसमें कुछ नहीं कहा है क्योंकि हमें ए बी ई का जो एरिया है वो दिखाना है। यानी अगर हम आपको एक मिनट समझाने के लिए दिखाएं तो ज़रा ध्यान देना, इसमें से अगर ये लाइन मिटा दें, ये यक्स हटा दें, तो हमें ये एरिया जितना खाली दिख रहा तुम्हें ना, समझ रहे हो, ये एरिया इधर वाले के ए एफ सी के बराबर दिखाना है, यानी इसके, समझ रहे हो, ये इसके बराबर दिखाना है। ये तुम्हें समझाने के लिए मिटाया हूं, अभी मैं फिर से लिख दूंगा, ठीक है। यानी ये एरिया बेटा इसके बराबर क्या करना है, सिद्ध करना है। हम्म तो इसको एकदम से नहीं मिटाना है, इसको मैं दिखाने के लिए मिटाया था। इनके नाम यहाँ पर यक्स है, इनके नाम यहाँ पर वाई है, ठीक है, डन। चलो अब इनका सोल्यूशन स्टार्ट करते हैं। अब तक सिर्फ क्वेश्चन समझा रहा था मैं पाँच सात मिनट, उम्मीद है कि आप समझ गए ना। चलो सोल्यूशन पे चलिए। देखिए बेटा इसमें जो दिया है पहले उसको लिख लेंगे, हिंदी इंग्लिश कैसे भी आप लिख लो, दिया है, ठीक है, लिखो दिया है, given X Y B C के पैरेलल ये दिया है, यानी जो बी सी है इसके पैरेलल एक्स वाई ये दिया है, मोटा मोटा लिखा है, आप क्वेश्चन में ऊपर देखो दिख रहा है ना, ये दिया है। इसमें एक चीज़ और है, बी ई ए सी के समांतर है, ये भी कह रहा था चिल्ला चिल्ला के कि जो बी ई है बेटा वो क्या है, ए सी के समांतर है, इसमें भी किसी को कोई दिक्कत नहीं है, ये भी दिया है। और सी एफ सी एफ ये भी ए बी के समांतर है, सी एफ ये ए बी के समांतर है, ये भी आप सबको पता है, इतना भी दिया है, कोई दिक्कत नहीं इसमें। करना क्या भाई इसमें, कह रहा कि जो ए बी ई का एरिया है, ए बी ई, अभी तक मैं यही बताया था क्या करना, अब नहीं बताऊंगा, ठीक है। आइए कैसे इसको हल कर सकते हैं, देखिए यहां पर लिखिए, कुछ तिकड़म लगाएंगे, वो क्या है लिखिए, जब एक्स वाई एक्स वाई पैरेलल है बी सी के, समझना, एक्स वाई जब बेटा पैरेलल है बी सी के, तो तो लिखो ई वाई भी पैरेलल होगा, ई वाई भी पैरेलल होगा बी सी के। कैसे, आइए बताता हूँ। जब एक्स वाई बी सी के पैरेलल है तो जो ई वाई है वो भी बी सी के पैरेलल होगा, क्योंकि उसी दिशा में ये भी है। भाई सीधी सी बात है, चाहे तो ये दोनों ले लो यक्स वाई और चाहे तुम ई वाई ले लो, दोनों है तो एक है रोड पर ना, ठीक है। आगे अभी इनसे कुछ चीज़ निकलेंगी वो समझना। जब बी ई पैरेलल है ए सी के, बी ई कहाँ है, बी ई पैरेलल है ए सी के, तब देखो बेटा इसमें एक चीज़ और मिल रहा है, वो क्या है, तो B E C Y E के भी पैरेलल होगा, किसके, सी वाई के। देखो लिखो, तो बी ई पैरेलल होगा सी वाई के, ठीक है। जो बी ई है अगर वो ए सी के पैरेलल है तो भैया सी वाई के भी तो पैरेलल होगा, क्योंकि उसी का तो बच्चा लड़का वो भी है ना। हम्म, इतना ठीक है, इतना लिखिए, आगे बढ़े। अब देखो समझो, अगर ये ऐसा है भाई, अगर ये ऐसा है तो हम कह सकते हैं कि जो बी सी वाई ई है वो एक समांतर चतुर्भुज है। कौन कौन है, बी सी वाई ई। देखो बी सी वाई और ई, ये क्या है, एक समांतर चतुर्भुज है। फिर से देखो बी सी वाई ई, हम यहाँ नीचे लिख सकते हैं, यहाँ पे लिखिए इसलिए बी सी वाई ई एक समांतर चतुर्भुज है। समांतर चतुर्भुज में क्या चाहिए आपको पता है ना, जो चाहिए वो मिल गया है। हाँ मिल गया ना, इधर की भुजाएं आपस में समांतर हैं, उधर की क्या है समांतर हैं, तो समांतर चतुर्भुज हो गया, क्योंकि आमने सामने की भुजाएं क्या होती हैं, समांतर होती हैं, और जो मैंने ऊपर सिद्ध कर दिया है ना, ये है। आगे देखिए इससे होता क्या है, लेकिन इससे अभी बहुत कुछ होने वाला है। नीचे लिखिए, इसी प्रकार, इसी प्रकार देखो हमें सीधी सी बात है, इसमें इनको समांतर चतुर्भुज मैंने सिद्ध कर दिया बी सी ई वाई को, इसी तरह से बी सी एफ एक्स को भी समांतर चतुर्भुज सिद्ध करेंगे। किसको, बी सी एफ एक्स, यानी एक बार हम बी सी वाई ई पर इसको करेंगे, एक बार बी सी एफ एक्स को करेंगे, यानी एक बार ये पॉइंट इधर को बढ़ेगा, एक बार उधर को बढ़ेगा, बस। ठीक है, नीचे लिखिए, इसी प्रकार इसी प्रकार एक्स वाई पैरेलल है किसके, बी सी के। तो तो समझते चलना, एक्स एफ भी बी सी के पैरेलल होगा। एक्स एफ, ये एक्स और ये एफ, ये बी सी के पैरेलल होगा, भाई सीधी सी बात है। तो एक्स एफ पैरेलल होगा बी सी के, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। नीचे लिखिए सी एफ पैरेलल है ए बी के, तो सी एफ ए बी के पैरेलल है, ये सबको दिख रहा है। सी एफ ए बी के अगर पैरेलल है तो इसमें एक चीज़ और भी पैरेलल हो सकता है, वो क्या भाई, सी एफ अगर ए बी के पैरेलल है तो सी बी बी एक्स के भी पैरेलल होगा। हाँ लिखो, नीचे लिखो, तो C B parallel C F, हाँ लिख लो लिख लो लिख लो। तो ऐसे लिख लो चाहे तो आप लोग B X parallel C F, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं किसी को, नहीं ना? हाँ हाँ कोई दिक्कत नहीं। चलो आगे बढ़ते हैं, जल्दी करो। और अगर इस तरह से ये दो भुजाएं आपस में पैरेलल हो गई तो ये एक समांतर चतुर्भुज हो जाएगा। नीचे लिखिए, नीचे लिखिए, जगह है ना, नीचे लिखिए इफ लिए, इफ लिए बी सी एफ एक्स एक समांतर चतुर्भुज होगा, एक समांतर चतुर्भुज होगा, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं किसी को, नहीं ना? चलो इतना हो गया। अब हमें जो सिद्ध करना है बहुत आसान हो गया। देखो बेटा इसमें दिमाग लगेगा, इसलिए क्लास को छोड़ के ना जाना, क्लास को पूरा एंड तक देखना, बीच में भाग के नहीं जाना। कतई कमेंट के पीछे जो पड़े हैं ना, उन्हें मैं विनम्र निवेदन कर रहा हूँ कि पढ़ाई कर लो बाबू, पढ़ाई कर लो, ये आसान नहीं है मैथ। अपने घर में अंकल आंटी को बोल देना, कोई भैया बहुत पढ़े लिखे होंगे बोल देना, अगर वो पढ़ाई से संबंधित अभी काम कर रहे हैं तब तो कर लेंगे, अगर वो पढ़ाई छोड़ के कोई नौकरी पेशा में होंगे ना, इसमें कुछ नहीं कर पाएंगे। ये इतना आसान नहीं है, दिमाग लगाइए। इतना लिख लो, मैं इसको इरेज करूंगा, आगे बढ़ूंगा। जल्दी करो, इतना स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट, बहुत जल्दी। देखिए साथियों, इन जो दो हमने समांतर चतुर्भुज सिद्ध किया, ये दोनों एक समान आधार और समान समांतर रेखाओं के बीच बने हैं। एक बार फिर से देख लेना, B C Y E, B C Y E और कौन कौन है, B C F X, B C F X दोनों एक ही आधार पे बने हैं बी सी पर, है ना, और समान समांतर रेखा ई एफ के बीच बने हैं ना, तो इसलिए इनके क्षेत्रफल भी आपस में क्या होंगे, बराबर होंगे। जब कोई भी इस तरह के चतुर्भुज बनते हैं जो समान आधार पर हों, जिनका बेस एक हो और समान समांतर रेखा के बीच बने हों, तो उनके क्षेत्रफल हमेशा बराबर होते हैं।
ऊपर साइड में मैंने लिख दिया है, इसको लिख लीजिए जो लिखना चाहें, टाइम बचे हमारी कोशिश है, इसको लिख लीजिए, ठीक है। तो बेटा अगर ये ऐसी स्थिति में आते हैं तो इनका एरिया आपस में बराबर होंगे, हम लिख लेंगे area of B C F X equal area of B C Y E. चाहे तो इसको इधर लिखें या इसको इधर लिखें, कोई फर्क नहीं पड़ता है, दोनों का मतलब एक ही हुआ, ठीक है। इसमें इतना ही नहीं, इसमें और भी एक चीज़ है, नीचे आइए, बढ़िए आगे, इतना लिख लिए। आगे देखिए ए बी सी, त्रिभुज ए बी सी देखिए, ए बी सी पूरा पूरा त्रिभुज देखिए, और इसमें जो चतुर्भुज बन रहा है बी सी वाई ई, ध्यान दीजिए कौन, B C Y E, B C Y E, ये भी तो एक ही आधार पे बन रहा है, नीचे लिखिए। तो इनमें भी क्या हो जाएगा, वैसे ही कंडीशन हो जाएगी। आप लिखिए, फटाफट लिखिए, त्रिभुज ए बी सी और चतुर्भुज, इसको भी लिख लीजिए। देखिए साथियों, अगर चतुर्भुज में दोनों ऐसा होता है, यानी दोनों अगर क्वाड्रेटरल हैं और समान आधार और दो समान समांतर रेखाओं के बीच बने हैं, तो उनके एरिया आपस में बराबर होते हैं। लेकिन इसमें अगर एक त्रिभुज है, एक चतुर्भुज है, तब ऐसा नहीं होता बेटा। तब इसमें क्या होता जानते हो, जो त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है वो एक बटा दो चतुर्भुज के क्षेत्रफल के बराबर होता है, ठीक है। चलिए लिखिए इसको, क्या लिखेंगे, त्रिभुज ए बी सी, फटाफट लिख लो। त्रिभुज ए बी सी का जो क्षेत्रफल होगा बेटा वो एक बटा दो चतुर्भुज B C F X, F X नहीं, लेकिन हमें तो कौन सा लेना है, वाई ई लेना है ना, बी सी वाई ई, ठीक है। इसके क्या होगा, आधे के बराबर होगा, बी सी वाई ई के आधे के बराबर होगा। ये इक्वेशन नंबर सेकंड हो गया, इक्वेशन नंबर फर्स्ट और सेकंड बन गया। इसी तरह से हम आगे थोड़ा एक स्टेप और करेंगे और इन तीनों स्टेप के अकॉर्डिंग हम फाइनल में चल के इसको प्रूव कर देंगे, जो कहा था कि ए बी ई का एरिया ए सी एफ के बराबर है। इतना लिख लीजिए, जल्दी करिए, इतना हो गया। अब देखिए यहाँ पर आपको एक चीज़ ध्यान देना है, जैसे आपने इसको दोनों किया ना, उसी तरह से बेटा जैसे इधर ए बी ई के लिए हमने निकाला ना, ए बी ई के लिए हमने त्रिभुज ए बी सी लिया, उसी तरह से इसमें ए सी एफ के लिए त्रिभुज ए सी एफ लेंगे और चतुर्भुज आपका कौन सा रहेगा, वही पूरा बड़ा वाला बी सी एफ एक्स, ठीक है। त्रिभुज ए सी एफ और चतुर्भुज बी सी एफ एक्स के लिए जैसे ये लिखे हो एकदम सेम वैसे ही रहेगा। नीचे लिख लो इसी प्रकार, इसी प्रकार इसको लिख लिए, फटाफट इतना लिख लो बेटा, जो मैंने बताया इसको लिख लिए।
इसी तरह से ये इतना हो गया। अब अगर आप ध्यान दो इक्वेशन नंबर फर्स्ट और इक्वेशन नंबर सेकंड और इक्वेशन नंबर थर्ड, इसमें अगर आप एक चीज़ ध्यान देखो ध्यान से, तो भैया यहाँ पर कह दिया था कि बी सी एफ एक्स जो है वो बी सी वाई ई के बराबर है, ये यहीं पे कह दिया था। यानी कहने का मतलब जहाँ पर ये हम बी सी वाई ई लिख रहे हैं, यहाँ पर हम बी सी एफ एक्स भी लिख सकते हैं, जहाँ बी सी एफ एक्स लिख रहे हैं यहाँ बी सी वाई लिख सकते हैं, हाँ वाई ई लिख सकते हैं। तो इस तरह से हम ए बी ई इक्वल लिख सकते हैं ए सी एफ। बोलो लिख सकते हैं कि नहीं? छात्रों यहाँ पर थोड़ा सा आपको सुधारना होगा बाबू, यहाँ पर ए बी सी तो कहाँ से बनेगा, ए बी ई रहेगा ना यहाँ पे, ध्यान दो नहीं तो आप कंफ्यूज हो रहे होगे ना, ये ध्यान दीजिए ए बी ई रहेगा, सी नहीं रहेगा, ठीक है। तो अब अब देखो ए बी ई और ए सी एफ हमें बराबर करने को कहा गया था। अब लिख लीजिए, यहाँ लिखिए समीकरण एक और एक दो और तीन से लिख लो नीचे, समीकरण एक दो और तीन से, ठीक है, समीकरण एक और दो और तीन से area of A B E equal area of A C F, ठीक है। ये हमें क्या करना था, प्रूव करना था और हमने इसको प्रूव कर दिया है, ठीक है। Area of A C F, यहाँ पर ए आर लगा लेना आगे अच्छा रहेगा, या नहीं लगाओगे तब भी ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। प्रश्नावली 9.3 क्वेश्चन नंबर 10 सबसे पहले देखेंगे, फिर क्वेश्चन नंबर 11 12। इस एक्सरसाइज में कुल 16 क्वेश्चन है, 16, ठीक है। नीचे क्वेश्चन इंग्लिश में नहीं हिंदी में लिखा है, मैं आपको इंग्लिश में बोल के सुनाऊंगा, ठीक है, आप हिंदी वाला पढ़ लीजिए। इंग्लिश में इसको कैसे पढ़ेंगे, diagonal A C and B D, diagonal A C and B D of a trapezium A P C D with A B parallel D C intersect each other at O. Prove that area of A O D equal area of B O C. ये हमें क्या करना है, करना है। क्वेश्चन स्क्रीन पर हिंदी में दिख रहा है, मैं हिंदी में ही पढ़ाऊंगा, टेंशन नहीं लेने का है, ठीक है। हिंदी में कह रहा प्यारे बच्चों कि एक समलंब ए बी सी डी जिसमें ए बी समांतर है डी सी के, के विकर्ण ए सी और बी डी परस्पर ओ पर प्रतिच्छेद करते हैं, तो दर्शाइए कि त्रिभुज ए ओ डी का जो क्षेत्रफल है वो बी ओ सी के बराबर है। चलो भाई एक मिनट, मैंने क्वेश्चन पढ़ लिया, अब हम इसके फिगर को इधर साइड में ड्रा कर लेंगे। हाँ इधर साइड में हम ड्रा कर लेंगे। यहाँ पर आपको दिख तो रहा होगा। हम्म चलो मैं चित्र बना देता हूँ, ज़्यादा टाइम ना लेते हुए। देखिए फिगर मैंने बना दिया, लेकिन बहुत छोटा सा बना है बच्चों, आप इसे थोड़ा बड़ा सा बनाओगे तो और अच्छा दिखेगा आपको ये, ठीक है। ये क्या है, एक ट्रेपेजियम है, इसे हमें प्रूव करना है, एक समलंब है। आइए देखते हैं, इसमें थोड़ा चीज़ आपको समझना है। देखो बेटा, जो त्रिभुज डी ए सी बना है वो सी बी डी के बराबर है। डी ए सी, फिर से देखना, डी ए सी, यानी ये जो ट्राइंगल है वो सी बी डी इसके बराबर है। किसके, सी बी डी के, इसके बराबर है ये। हाँ ये बराबर है, क्यों बराबर है? अब कहोगे भाई क्यों बराबर है?
देखो बराबर इसलिए है, इसलिए बराबर है क्योंकि इन दोनों का बेस सेम है। बेस से क्या है, सेम है, दोनों सी डी पर ही बने हैं। अगर हम देखें तो दोनों किस पे बने, सी डी पर बने हैं, और इन ये दोनों एक समान समांतर लाइन के बीच में भी बने हैं। समांतर लाइन कौन कौन सी है आपको दिख ही रहा है, हाँ, तो दोनों का एरिया भी बराबर होगा। आइए इस वाक्यांश को यहाँ पे हम लिख देते हैं तो आपको अच्छे से समझ में आएगा क्या कहना चाहते हैं। चलिए लिखिए, देखिए देखिए हम जो कहना चाहते थे वो हमने ऊपर लिख दिया है, अब आपको क्लियर हो रहा होगा। देखो बेटा, त्रिभुज डी ए सी और सी बी डी ये दोनों समान आधार सी डी पर बने हैं, सी डी पर बने हैं और समान समांतर लाइन के बीच बने हैं। समांतर लाइन सी डी और ए बी है, इन्हीं दोनों के बीच दोनों बने हैं। और अगर ऐसी कंडीशन होती है तो दोनों त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर होता है। तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं, इसलिए क्या लिख सकते हैं बेटा, डी ए सी इक्वल होगा सी बी डी के, ये हम लिख सकते हैं अगर ऐसी कंडीशन आती है तब। ठीक है, हमें क्या करना है, हमें ए ओ डी का क्षेत्रफल बी ओ सी के बराबर करना है। इसमें हम एक काम कर सकते हैं, दोनों पक्षों में ध्यान देना, अभी आ जाएगा तुरंत, दोनों पक्षों में डी ओ सी घटाने पर, ठीक है, जब हम डी ओ सी घटा लेंगे तो हमें वो मिल जाएगा जो हमें चाहिए। ठीक है, देखो डी ओ सी घटाने पर, तो देखो बाबू समझो, अगर हम डी ए सी से डी ए सी, फिर से देखो डी ए सी, अगर इसमें से हम डी ओ सी घटा दें, डी ओ सी, जरा सोचो, तब यही तो बचेगा, ए ओ डी भी बचेगा ना, ए ओ डी बचेगा ना। हाँ जरा सोचो, अगर हम A D C, A D C बोले या फिर इसे डी ए सी बोल सकते हो, हम्म, इसमें से जब हम भाई डी ओ सी घटा देंगे तो क्या बचेगा, वही तो बचेगा जो लाना है। आइए देखिए, दोनों पक्षों से घटाने पर तो बेटा ये हो जाएगा ट्रायंगल डी ए सी, इधर से हम डी ओ सी घटाएंगे, हम्म, इसमें भी ट्रायंगल का चिन्ह लगा लो, नहीं तो कुछ लोग सोच रहे होंगे इसमें तो त्रिभुज का चिन्ह लगाए हो, इसमें से लगाए ही नहीं हो। हम्म, भैया त्रिभुजे तो घटा रहे हैं, उसमें से कुछ नया थोड़ी कर रहे हैं। ये डी ओ सी इक्वल दूसरे साइड में आ जाओ, C B D minus triangle D O C. देखो बेटा एक बार फिर से समझ लो तुम, हम पहले बात कर रहे हैं किसकी, D A C, D A C का मतलब ये हुआ इतना, मैं मिटा के तुम्हें समझा दे रहा हूँ, देख लो। ये डी ए सी का ये मतलब है, ये पूरा जितना जगह है जहाँ मैं हाथ रगड़ रहा हूँ क्या है, डी ए सी है, ठीक है, समझना। फिर ये लाइन मैं खींच दे रहा हूँ, तुम्हें समझाने के लिए मिटाया था, ठीक है। ये क्या है, डी ए सी है। इसमें से क्या करना बेटा, हमें डी ओ सी घटा देना है। तो डी ओ सी बीच में ओ था ना, यानी हमें क्या करना है, ये इतना घटा देना है। घटाने का मतलब ये जितना मैं घेरा हूँ, ये खिचर खिचर कर दिया ना, इतना घटा देना है। कुछ तुम्हें समझ में आया? अभी मैं ये पूरा एरिया दिखाया था, इतना घटा दिया तो कितना बचा भाई, डी ओ ए बचा ना। चाहे इसको डी ओ ए बोलो या फिर ए ओ डी बोलो, मतलब ये क्या हुआ, तो क्या बचा ये ए ओ डी, हम लिखेंगे A O D equal C B D. आओ देखें सी बी डी, फिर से समझना सी बी डी, यानी अब हम बात कर रहे हैं इस त्रिभुज की, ये बीच से इसकी लाइन मिटा दो, ये हम इसकी बात कर रहे हैं इस त्रिभुज की सी बी डी। देखो बीच से मैंने लाइन मिटा दिया, जितना मैं ये खिचर खिचर लाइन रखी गई है ये पूरे की बात हो रही है अब, किसकी, सी बी डी की, जितने में डाट डाट रखा गया इन पूरे की बात हो रही है, याद रखना, ठीक है। ये पूरा इसमें बीच में कुछ नहीं लाइन वाइन। इसमें से क्या घटाना बेटा, डी ओ सी घटाना है, डी ओ सी घटाना है। ये लाइन फिर से खींच लो, हाँ यहाँ पे ओ था ना, अब देखो डी ओ सी, भाई सीधी सी बात है, डी ओ सी घटाना है, जितना घटाना है उतना का लाइन का ये जो डाट डाट है इसे मिटा दो, हमें इतना घटाना था, समझो। तो कितना बचा, जितने में डैश डैश किया था वो कितना बचा, जरा देख लो, खुद ही देख लो तुम, कितना बचा भाई। इसका नाम यहाँ पर ओ था ना, तो क्या बचा, सी ओ बी बचा या बी ओ सी, हाँ बी ओ सी या सी ओ बी ना, तो ये क्या बचा, बी ओ सी, क्योंकि इतना ही लाना था, बस हमें यही तो लाना था, हो गया ना। लिख दो प्रूव्ड, प्रूव्ड, और हिंदी में लिखेंगे अतः सिद्ध हुआ, सिद्ध हुआ। हमें यही तो सिद्ध करना था, प्रूव हो गया ना ये पाँच मिनट में, है ना, कितना आसान। देखिए थोड़ा डिटेल में बताने में थोड़ा वक्त लग जाता है साथियों, इसलिए थोड़ा वक्त दीजिए। अगले प्रश्न की तरफ आगे बढ़ते हैं, जल्दी करिए, इसको नोट कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट बहुत जल्दी आपके सामने। अगला क्वेश्चन दिखाने के पहले आपको याद दिला दें कि अगर आप या आपके घर में या परिवार में या यार दोस्त में कोई भी अगर ब्रॉडबैंड लगवाने को सोच रहा है, ब्रॉडबैंड केबल वाला इंटरनेट, तो एयरटेल का बिल्कुल ना लगवाएं, बहुत ही घटिया चलता है। मैं लगभग ग्यारह हज़ार रुपये इसमें बर्बाद कर चुका हूँ। स्क्रीन पर आप देख रहे होंगे आठ हज़ार छः सौ अट्ठानवे रुपये अभी भी बचा है, वैलिडिटी तीन सौ पच्चीस दिन बची है।
उनतीस दिसंबर 2021 को हमारी कंप्लेन होती, केबल कट जाती है, आपकी सारी क्लासें बंद हो जाती हैं, हमारे सारे स्टाफ फ्री हो जाते हैं। इंटरनेट की वजह से लोग हमें सुनाने लगते हैं कि आप इंटरनेट नहीं बनवा पा रहे हैं। मैं इनको कंप्लेन करता हूँ लगातार तीन चार दिन तक, ये कोई सुनवाई नहीं करते हैं। अंततः ये कई दिन बाद आते हैं, फिर ठीक करते हैं, फिर भी किचिर मिचिर होता रहता है। तो भाई बहुत डिस्टर्ब होता है। एयरटेल बिल्कुल यूज ना करें, इनकी यहाँ कोई सुनवाई नहीं होती है, पैसा फंस जाता है। ये मैं आपको सावधान कर रहा हूँ, कोई इनका निगेटिव प्रचार नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि मैं झेल रहा हूँ। अगला चलिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिए। इसके बीच में जो क्वेश्चन है आप सभी के लिए होमवर्क है, आप उन्हें ट्राई करिएगा, नहीं समझ में आएगा मैं बताऊंगा, ठीक है। देखो बेटा फिफ्टीन नंबर क्या कहता है, कह रहा है कि चतुर्भुज ए बी सी डी के विकर्ण ए सी और बी डी परस्पर बिंदु ओ पर इस प्रकार प्रतिच्छेद करते हैं, मतलब इंटरसेक्ट करते हैं कि area of A O D equal area of B O C है। तो सिद्ध करना है कि ए बी सी डी एक समलंब है। क्यों, यही है ना भाई। तो हमें क्या करना है, इसको एक ट्रेपेजियम प्रूव करना है। इंग्लिश में पढ़ देता हूँ क्वेश्चन, ध्यान से सुन लीजिए बेटा, इंग्लिश वाले बच्चे ध्यान दें। कह रहा है क्वेश्चन में सुनिए, diagonal A C and B D of a quadrilateral, diagonal A C and B D of a quadrilateral A B C D intersect at O, intersect at O in such a way that area of AOD equal area of BOC, prove that ABCD is a trapezium. Okay, चलिए हल करते हैं। पहले इसका फिगर बना लेते हैं। जैसे अभी चित्र बना था दस वाले में, वैसे सेम टू सेम बनेगा, बना लीजिए। देखिए बहुत आसान है, इसमें जो दिया है उसी पर हम थोड़ा सा चेंज करेंगे, बस हमारा आंसर आ जाएगा। देखो बेटा इसमें एक चीज़ कह रहा था, क्या कह रहा था, कह रहा था कि इस प्रकार से प्रतिच्छेदित करते हैं कि ए ओ डी का क्षेत्रफल बी ओ सी के बराबर है, ये कह रहा था ना। इसको हम इक्वेशन नंबर फर्स्ट मान लेते हैं, समीकरण नंबर एक, ठीक है। अब ध्यान देना, ए ओ डी यानी ये जो ट्राइंगल है, ये जहां मेरा हाथ है, ध्यान देना, ये छोटा वाला ट्राइंगल ए ओ डी ये, ठीक है, कह रहा था कि बी ओ सी के बराबर है, बी ओ सी यानी इसके क्या है, ये बराबर है। इस प्रकार से प्रतिच्छेदित कर रहे हैं कि ये दोनों क्या है बेटा, ये P और Q दोनों ट्राइंगल के आपस में बराबर हैं। जहां पर P और Q लिखा हूं, ये दोनों ट्राइंगल के आपस में बराबर है, ऐसा बोल रहा है। तो मैंने इसको लिख दिया है और इसको इक्वेशन नंबर फर्स्ट बना लिया। आप इसमें अगर ध्यान दो तो ये दोनों क्या हैं, समान आधार पर बने हैं, समान बेस पर बने हैं, और इतना ही नहीं, समान बेस पर बने हैं और ये समान समांतर रेखाओं के बीच में भी बने हैं, है ना, समान बेस और समान समांतर रेखाओं के बीच बने हैं। और अगर ऐसी स्थिति होती तो क्या होता है भाई, सीधी सी बात है, त्रिभुज बराबर होते हैं। तो सो मैंने लिख ही दिया है। अब लिखिए आप समीकरण एक में दोनों तरफ, समीकरण एक में।
दोनों तरफ, देखिए हमें आंसर लाना है, मैं उसको ला रहा हूँ फटाफट। क्या करेंगे बेटा, इसमें डी ओ सी जोड़ देंगे, ठीक है। डी ओ सी जोड़ने पर देखिए बात बन रही है, ध्यान देना। डी ओ सी जब इसमें हम जोड़ेंगे तो ये हमारा हो जाएगा ए ओ डी धन D O C equal area of B O C धन डी ओ सी, ठीक है। अब यहाँ पर आ जाओ चित्र में, देखो बेटा ए ओ डी, ए ओ डी में हम डी ओ सी भी जोड़ ले रहे हैं, यानी कि हम P1 और P2 इन दोनों को आपस में जोड़ ले रहे हैं। अब जरा सोचो कि अगर P1 P2 दोनों का एरिया मिलाएंगे तो क्या हो जाएगा, ए सी डी बन जाएगा। चाहे तो इसको ए सी डी बोलो या ए डी सी बोलो, कुछ भी बोल सकते हो। हाँ, तो सीधा सीधा होगा, आप इसे ए सी डी बोल सकते हो। Triangle A C D equal, वैसे इधर देख लो क्यू वन वाला, इसमें क्या जोड़ रहे हैं भैया, क्यू में क्या जोड़ रहे हैं, यानी बी ओ सी में डी ओ सी जोड़ रहे हैं, यानी डी ओ सी। अब इसके लिए मान लो इसको हम P1 को Q1 बना लेते हैं, हाँ इसको Q1 बना लेते हैं क्योंकि हमें इसके लिए अब जोड़ना है, ध्यान देना, उसका काम खत्म हो गया। अब Q और Q1 जोड़ना है तो ये सीधा सीधा पूरा एरिया इसी की हो जाएगी। Q और Q1 जोड़ने का मतलब ये पूरा पूरा त्रिभुज जितना आप दिख रहा है तुम्हें, हाँ जिसमें Q और Q1 लिखा है पूरा पूरा। तो भैया यहाँ से समझना, इसको समझाने के लिए मिटाया था, बाकी वही है। अब क्या बनाइए भाई, बी डी सी बना या फिर सी बी डी बना, हाँ या फिर डी बी सी बना, कुछ भी इसे लिख सकते हो। तो हम सीधा सीधा लिखेंगे बी सी डी, क्या लिखेंगे, बी सी डी, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं किसी को। अब देखो यहाँ पर एक चीज़ समझना, एक चीज़ समझना, ये जो दोनों त्रिभुज बने हैं जो अभी अभी बने हैं, ए सी डी और B C D, A C D और बी सी डी, इनका दोनों का बेस एक है कि नहीं, समान आधार है ना भैया। एक बार फिर से देख लो, ए सी डी और बी सी डी एक, एक बेस पे बने हैं, डी सी पर सी डी बनना बने हैं ना। और क्या है, ये दोनों समान समांतर लाइन के बीच में भी बने हैं, हम्म समान आधार पर बने हैं ये दोनों, समान समांतर लाइनों के बीच बने हैं, सी डी और ए बी के बीच बने हैं, बने हैं ना। तो ऐसी स्थिति में क्या होता है, ऐसी स्थिति में क्या ए बी पैरेलल हो जाएगा सी डी के, भाई सीधी सी बात है। लेकिन ये बात थोड़ा उल्टा पड़ रही है क्योंकि हमें ये चीज़ नहीं दिखाना है, हमें पैरेलल नहीं दिखाना है, हमें तो सॉरी हमें तो पैरेलल सिद्ध करना है। तो हम इसको नहीं कह सकते हैं कि दोनों समान आधार और समान समांतर रेखा के बीच में बने हैं, क्योंकि एक मिनट अगर फिर से आप देखो बी सी डी को, बी सी डी और ए सी डी या ए डी सी, एक मिनट सुनना पहले, हम्म अगर इनको देखा जाए तो ये समान समांतर रेखा के बीच बने हैं क्या? बी सी डी और ए सी डी नहीं ना, आपको क्या लग रहा है पहले ये बताओ, ऐसा कुछ है क्या? हाँ है, दिख रहा है, समान समांतर रेखा के बीच में भी बने हैं। लेकिन इसमें एक चीज़ और है, हमें यही चीज़ तो सिद्ध करना है कि ये पैरेलल है, तो हम एक दूसरा इसका पॉइंट पकड़ेंगे, वो क्या है, इसमें बाबू दोनों में एरिया बराबर दिया था, एरिया बराबर दिया था ना भाई, सीधी सी बात है। ऐसा हम कह, पहले एक मिनट सुन लो। देखो अगर कोई दो त्रिभुज हैं जो एक ही आधार पर बने हैं और जो एक समान समांतर रेखा के बीच बने हैं, तो उनका क्षेत्रफल हमेशा बराबर होता है। लेकिन अगर हम इसको दूसरी भाषा में बोलें कि कोई दो त्रिभुज जो समान आधार पर बना हो, जिसका क्षेत्रफल बराबर हो, तब वो दो समान समांतर रेखाओं के बीच बना होगा। ये भी तो सही है ना, बोलो सही है कि नहीं? चाहे तो हम बोलें कि अगर कोई त्रिभुज समान आधार पर बना है, समान समांतर रेखाओं के बीच बना है, तो उसका क्षेत्रफल बराबर होगा। चाहे हम इसको ऐसा बोलें कि अगर कोई दो त्रिभुज समान आधार पर बना है और उसके क्षेत्रफल समान है दोनों के, तब फिर वो दो समांतर रेखाओं के बीच में, दो समान समांतर रेखाओं के बीच बना होगा। दोनों बातें क्या हुई ना, हुई ना। तो आप इसको लिख सकते हो, यहाँ पर थोड़ा लिख लो। देखिए बात मैंने लिख दिया है, जल्दी करिए, लिख लीजिए फटाफट, ठीक है। यही बात मैं बोल रहा था, अब बहुत ज़्यादा बोलूँगा तो टाइम ओवर हो जाएगा। तो बेटा अगर ऐसी स्थिति आती है तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि ए बी पैरेलल है सी डी के, ठीक है, ए बी पैरेलल है सी डी के, और अगर ये दो रेखाएं आपस में समांतर हैं तो हम कह सकते हैं अतः ए बी सी डी एक समलंब है। क्या है? समलंब है। यही हमें सिद्ध करना था। इस तरह से आपका क्वेश्चन नंबर 15 भी कंप्लीट हुआ। अगर आपके मन में कोई डाउट है तो निसंकोच बताइए, जल्दी करिए, लिख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, बहुत जल्दी करिए। हो गया, उम्मीद है मुझे कि आपने लिख लिया होगा या फिर स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। देखो बेटा, बहुत से छात्र मैथमेटिक्स में बहुत कमजोर होते हैं, उनके लिए एक विशेष ऑफर मैं आपको स्क्रीन पर दिखा रहा हूँ। हो सकता है आप जब इस क्लास को देख रहे हो ऑफर एक्सपायर हो गया हो, अगर नहीं हुआ तो नीचे जो नंबर चल रहा है उस पर कांटेक्ट करना, हो सकता है आपको मिल जाए। एकदम जीरो लेवल से मैथ, एकदम शून्य से आपको टेन तक का पूरा कोर्स मिल जाएगा मात्र 502 में। अगर आप चाहते हैं तो इस ऑफर का फायदा उठा सकते हैं। बिल्कुल कक्षा एक से लेकर दस तक का पूरा कंप्लीट मैथ, जिनको मैथ में कुछ भी नहीं आता, बिल्कुल कमजोर है, वो एक बार इसे जरूर ज्वाइन कर लें, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर है, जरा पढ़िए। हिंदी में एक बार, एक बार इंग्लिश में। एक बार मैं इंग्लिश में पढ़ूंगा, हिंदी में आपके सामने दिख रहा है, आप एक बार पढ़ लीजिए। कह रहा in the given figure, in the given figure Area of D R C, area of D R C equal area of D P C, okay, and area of B D P, area of B D P equal है एरिया ऑफ ए आर सी के। फिर कह रहा है so that both the quadrilateral, so that both the quadrilateral A B C D and D C P R are trapezium. यानी इसमें जो दो चतुर्भुज दिए गए हैं ए बी सी डी और डी आर पी आर, ये दोनों समलंब है, ऐसा हमें सिद्ध करना है। ठीक है, क्वेश्चन हिंदी में पढ़ लो बेटा, स्क्रीन पे दिख रहा है, हाँ दिख सबको रहा है, मैं पढ़ूं क्यों, चलो आगे बढ़ूं। सबसे पहले इनके फिगर बना लेंगे, चित्र बना लेंगे। क्वेश्चन एक बार मैं पढ़ देता हूँ। कह रहा बेटा कि दी गई आकृति में डी आर सी का क्षेत्रफल डी पी सी के बराबर है और बी डी पी का क्षेत्रफल ए आर सी के बराबर है, तो दर्शाइए कि दोनों चतुर्भुज ए बी सी डी और D P D C P R समलंब हैं। चलो देखते हैं। देखिए साथियों, मैंने चित्र बना लिया है, अब इसमें कुछ समझना है, बहुत आसान है ये। देखो बेटा, इसमें कह रहा था कि डी आर सी का जो क्षेत्रफल है वो डी पी सी के बराबर है। ठीक है, मैं क्वेश्चन हटा दूंगा, आप समझना। डी आर सी, ठीक है, डी आर सी का जो क्षेत्रफल है वो क्या है बाबू, डी पी और सी, हाँ, यानी इसका एरिया डी पी सी इसके एरिया के बराबर है, ऐसा कह रहा था। तो आप एक चीज अगर ध्यान दो तो जो डी आर सी है और डी पी सी है, फिर से एक बार देखो, D R C, D R C का मतलब इनका ये है, समझ रहे हो, ये डी आर सी का मतलब ये जहां पर मैंने पी लिखा है, ये पूरा त्रिभुज, ठीक है। आगे इसमें एक और कह रहा था बेटा, उसे समझना, D P C, D P C, इसे तुम समझ गए। चलो डी पी सी दिखाता हूं। अब देखो डी पी सी इनका कहने का ये मतलब है बेटा, डी पी सी यानी ये ट्रायंगल ये, ठीक है, समझ गए ना। एक बार ये इधर से पूरा, एक बार ये इधर से पूरा, ये दोनों क्या आपस में एरिया में बराबर है। अगर एक चीज आपने नोट किया होगा तो चाहे आपने इसको लिया होगा चाहे आपने इसको लिया होगा, इसमें डी सी दोनों में आ रहा है, बोलो आ रहा है ना, यानी डी सी क्या है, कॉमन है, यानी ये एक समान आधार, एक समान बेस डी सी पर ही बने हैं, बने हैं ना। और क्या है, एरिया में भी इक्वल है, ये तो पहले से ही दिया है, क्षेत्रफल भी इनका बराबर है, एक समान आधार पर बने भी हैं। और अगर ऐसी स्थिति होती है तो वो दोनों त्रिभुज एक समान समांतर रेखा के बीच स्थित होते हैं, होते हैं ना। चलो इस बात को यहाँ पे लिख के आपको दिखाते हैं। और फिर अगर दो रेखाएं आपस में समांतर हो गई, डीसी और कौन, आरपी, डी सी और आर पी। तो भैया अगर दो रेखा आपस में समांतर हैं तो ये एक समलंब होगा। सीधी सी बात है, समलंब में क्या होता है, दो रेखाएं समांतर जरूरी होती हैं और वो हम दिखा देंगे तो एक समलंब हो जाएगा। यही तो करना है। चलिए लिख लेते हैं। हम आपसे जो कहना चाहते थे वो मैंने ऊपर लिख के दिखा दिया, आप इसे ध्यान दीजिए। दिख रहा है ना? हाँ, दोनों क्या हैं, समान आधार पर बने हैं और समान क्षेत्रफल भी इनका दिया है, पहले से दिया है। और अगर ऐसी स्थिति है तो ये दोनों रेखाएं डी सी और बेटा ये आर पी आपस में क्या होंगी, ये दोनों समांतर होंगी। और अगर ये दोनों रेखाएं समांतर होंगी तो हम कह सकते हैं कि क्या कह सकते हैं, अरे यही सी डी आर पी, चाहे तो ऐसे ले लो, पीछे साइड से पढ़ लो, या फिर ऐसे इसे कह सकते हो D C P R, D C P R एक समलंब होगा। ठीक है, लिख लीजिए, समझ गए, यही सिद्ध करना था। चलिए लिख के दिखा देता हूँ। ये मैंने लिख दिया, तो आपका ये क्वेश्चन का एक पार्ट हो गया ख़त्म। इसमें एक और समलंब सिद्ध करने को कह रहा था, तो उसमें भी हम ऐसे ही करेंगे। चलिए इसको मिटा देते हैं, आप लिख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, उसके बाद इसका अगला भाग भी कर देते हैं जो इसमें है। चलो जल्दी करो भाई, फटाफट वीडियो रोक के लिखिए। इसको एक बार फिर से देख लीजिए, हो सकता है आपको थोड़ा सा कंफ्यूज कर रहा हो। देखिए साथियों, इसमें दो हमें समलंब दिखाने थे, क्वेश्चन अभी फिर से दिखा दूंगा, जिसमें एक समलंब मैंने प्रूव कर दिया, दूसरा समलंब ए बी सी डी के लिए हमने यहाँ पे लिखा है जो दिया है। देखो इसमें बी डी पी बराबर ए आर सी दिया था बाबू, दिया था ना। इसमें एक चीज़ और भी बराबर दिया था, वो क्या बराबर दिया था जो पहले वाले में किए थे। देखो एक बार फिर से क्वेश्चन, क्वेश्चन में ध्यान दीजिए, स्क्रीन पर आपको दिख रहा है। इसमें अगर आप स्टार्टिंग में पढ़ेंगे तो लिखा है कि दी गई आकृति में डी आर सी बराबर है डी पी सी के और बी डी पी बराबर है ए आर सी के, ये दिया है ना। तो देखो बाबू, इसमें हम क्या करेंगे ना, बी डी पी से बी डी पी से हम जो पहले बराबर आपको दिया था डी आर सी बराबर डी पी सी दिया था, यानी D R C D P C बराबर है, तो हम पहले वाले से इसमें से डी पी सी घटा लेंगे और इसमें से डी आर सी घटा लेंगे, फिर जो आएगा वो भी क्या होगा, बराबर होगा और फिर सिद्ध हो जाएगा। चलिए दिखाते हैं, लिख लीजिए, हो गया। इसमें किसी को कोई डाउट नहीं ना? नो डाउट। चलो फटाफट लिख लीजिए। जो मैंने बात बताया वही बात मैंने लिखा अभी तक, बस बाकी कुछ और नहीं किया। जो मैंने आपको बताया वही तो मैंने लिखा, कुछ और किया। लिखने में थोड़ा टाइम लग जाता है, इसलिए मैं नहीं आपके सामने बोलता हूँ। ठीक है, हो गया ना बच्चा। तो इस तरह से आपका चैप्टर नंबर नौ पूरा खत्म हो गया बेटा। अगर कोई डाउट है तो आप कमेंट करके बताइए। आपका पूरा अध्याय खत्म हो गया। चैप्टर नंबर दसवां वृत्त वाला आप पढ़ेंगे अगले दिन से। अगर कोई आपके मन में बात है तो आप कमेंट करके बताइए।
अगर अभी तक आपने PVR Study channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो PVR Study 3.0 और PVR Study Allahabad channel को यूट्यूब पर तुरंत सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस करें। और हाँ, हमें Facebook पर ज़रूर फॉलो करें, PVR Study को Facebook पर ज़रूर फॉलो करें, जिससे कि वहाँ पर Facebook पे पूरी क्लास बिल्कुल फ्री सिस्टम से मिलती है, बहुत बेहतरीन सुविधा के साथ लाइव जवाब भी मिलता है। ठीक है, तो मिलते हैं बच्चे अगली क्लास में। जय हिंद।